Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज हम फिर आपके लिए एक नया क्वेश्चन लेके आए हैं, ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पूछ रहा है आपसे, कह रहा है प्रकाशिक समावयवियों की आर एस प्रणाली, ठीक है, आर एस प्रणाली क्या करना है आपको समझाना है, ठीक है, ये पूछ सकता है आपको। Explain R S system of the optical isomer, ठीक है, या ये आपसे क्या पूछ लेगा, इसी को पूछ लेगा निरपेक्ष विन्यास को उदाहरण सहित समझाइए। निरपेक्ष विन्यास यानी कि एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन विद एग्जांपल, तो इसको दो तरह से पूछ सकता है, ठीक है, प्रकाशिक समावयवियों की आर एस प्रणाली और आपसे पूछ लेगा निरपेक्ष, ठीक है, निरपेक्ष विन्यास को उदाहरण सहित समझाइए, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करें, हम किसके लिए पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं Bsc आपका फर्स्ट ईयर है, ठीक है, और इसमें आपका सेमेस्टर भी कौन सा है, सेमेस्टर भी आपका फर्स्ट है, ठीक है, जहां हम बात कर रहे हैं किसकी, केमिस्ट्री की, ठीक है। तो हम यहाँ पर केवल आपको Important Question ही कराते हैं, Important Question ही कराते हैं जो आपके एग्जाम में देखे जाते हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप अपनी अच्छे से तैयारी करते रहें, ठीक है। साथ ही बताना चाहूँगा, ये जो वीडियो अभी हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, जो क्वेश्चन है हमारे पास, या इससे पहले हमने जितने भी लेक्चर लिए हैं, जो वीडियो हमने मतलब अपलोड किए हैं, उन सभी का अगर किसी का भी आपको PDF फॉर्म चाहिए, ठीक है, किसी का भी आपको PDF चाहिए तो PDF फॉर्म चाहिए तो उसी वीडियो के, ठीक है, इस इस वीडियो का PDF फॉर्म इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा आपका, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको क्या मिल जाएगा, इसका लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप क्या कर सकते हैं, इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, इसको डाउनलोड कर सकते हैं और आप अपनी जो है तैयारी अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो हमसे क्या पूछ रहा है, प्रकाशिक समावयवियों की आरएस प्रणाली। तो आरएस प्रणाली के बारे में हम जानते हैं, ठीक है, क्या होता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें आर की, ठीक है, तो आर बराबर क्या होता है, रेक्टस, क्या होता है, रेक्टस, ठीक है, जो कि जो कि लैटिन भाषा का शब्द है। इसका मीन्स क्या होता है, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, ठीक है, क्लॉकवाइज यानी कि दक्षिणावर्त, ठीक। नेक्स्ट होता है एस, एस मीन्स क्या होता है, सिनिस्टर, क्या होता है, S I N I S T E R, sinister, जिसका मतलब होता है आपका एंटी क्लॉकवाइज, क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो ये क्या करेगा, एंटी क्लॉकवाइज जो है डायरेक्शन में मूव मूव करेगा, ठीक है। तो ये हमें बताना है कि कौन सा मॉलिक्यूल आपका आर कॉन्फ़िगरेशन देगा और कौन सा मॉलिक्यूल आपका एस कॉन्फ़िगरेशन देगा, ठीक है। तो हमें मॉलिक्यूल को देख के ये नाम देना है उसको, ठीक है, नेमिंग करनी है, ठीक है। तो चलिए किस तरह से हम इसकी नेमिंग करते हैं, ठीक। प्रकाशिक समावयवी, सॉरी।
ठीक, ये आपका क्वेश्चन हो गया। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपको निरपेक्ष, इसके बारे में पढ़ाते हैं, ठीक है, निरपेक्ष, ठीक है, ये है क्या, दोनों एक ही है, आर एस प्रणाली या निरपेक्ष। तो एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन की अगर हम बात करें तो ये होता क्या है, ठीक है, तो कह रहा है किसी असममित अणु, असममित अणु क्या होता है कि वह अणु जिसमें कार्बन से चारों जो एटम लगे हुए हैं वो कैसे होने चाहिए, डिफरेंट होने चाहिए, ए बी सी और डी, ठीक है। तो यहाँ पर चारों जो एटम्स लगे हुए हैं या ग्रुप लगे हुए हैं कार्बन से वो कैसे डिफरेंट, तो ये कार्बन हमारा कैसा हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा असममित, कैसा हो जाएगा, असिमेट्रिकल कार्बन हो जाएगा, ठीक है। अणु के विभिन्न समूहों की वास्तविक स्थानिक व्यवस्था, ठीक है, वास्तविक स्थानिक व्यवस्था, ठीक है, कैसी होगी, को अणु का निरपेक्ष विन्यास कहते हैं। भाई इस पे जितने भी अणु या ग्रुप लगे होंगे तो वही क्या होंगे, उनकी व्यवस्था, उनकी जो स्थानिक व्यवस्था होगी वो किस तरह से अपने आप को अरेंज करे हुए हैं, ठीक है, तो वही क्या कहलाती है इनकी, उसी को हम कहते हैं निरपेक्ष विन्यास कहते हैं। आगे कह रहा है निरपेक्ष विन्यास, निरपेक्ष विन्यास को आर एस प्रणाली में व्यक्त किया जाता है। अब यही जो इनका जो अरेंजमेंट है स्पेस में, इसी को हम आर और एस प्रणाली से क्या करते हैं, डिनोट करते हैं, ठीक है। किस तरह से कह रहा है आर एस प्रणाली को कोहन और गोल्डन प्रीलॉग, कौन था, कोहन और इनगोल्ड प्रीलॉग, कोहन और इनगोल्ड, ये आपके वैज्ञानिक, इनको आपको याद रखना है, कोहन और Ingold Prelog, P R E L O G, ये आपके साइंटिस्ट हैं, ठीक है, इनको आपको याद रखना है। प्रणाली भी कहते हैं, या इसको क्या कह सकते हैं, आर एस प्रणाली को कोहन और इनगोल्ड प्रीलॉग प्रणाली के नाम से भी इसको जानते हैं, जिसे आर एस पद्धति भी कहते हैं। क्या कहते हैं, आर एस सिस्टम भी इसको कहते हैं। कह रहा है यह पद्धति यौगिकों के वास्तविक त्रिविमीय, ठीक है, उनका जो वास्तविक अरेंजमेंट होता है वास्तविक त्रिविम सूत्रों पर आधारित है, ठीक है। इस पद्धति में कुछ विशेष नियमों के अनुसार किरैल केंद्र पर विन्यास, केंद्र कैसा होना चाहिए, किरैल, ठीक है, उसी कार्बन को जो हमारा जिस कार्बन से चारों ग्रुप से आइटम डिफरेंट डिफरेंट लगे होते हैं तो उसी कार्बन को हम कहते हैं किरैल, क्या कहते हैं, किरैल कार्बन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहा है किरैल, ठीक है, क्या कह रहा है, किरैल केंद्र पर विन्यास निर्धारित किया जाता है। इसी पर हम विन्यास निर्धारित करते हैं कि ये आपका आर आर होगा या आपका ये एस होगा, ठीक है। और कह रहा है यह पद्धति Cohn Ingold Prelog, Cohn Ingold Prelog ने प्रस्तावित की थी, ठीक है। तो वैज्ञानिक का नाम भी आपको याद रखना, कोहन इनगोल्ड और प्रीलॉग। कह रहा है इस विधि के द्वारा नामकरण के लिए दो संकेत, दो संकेत आपका कौन सा होगा, नोटेशंस are, जिसका लैटिन भाषा में मतलब क्या होता है, लैटिन भाषा में इसका मतलब होता है आर का देखो तो दो दो शब्दों से हम इसको क्या करते हैं, नोटिस करते हैं, ठीक है। पहला क्या है, आर, इसका लैटिन भाषा मतलब क्या होता है, रेक्टस, ठीक है, जिसका मतलब होता है राइट, यानी कि राइट क्लॉक, जैसे हम कहते हैं दक्षिणावर्त। सेकंड आपका क्या होता है, एस, जिसका मतलब होता है सिनिस्टर, प्रयोग किए जाते हैं। तो ये दो शब्द आपके प्रयोग किए जाते हैं, दोनों भी दोनों ही कैसे हैं, लैटिन शब्द हैं, ठीक है। तो कह रहा है यह विधि उन यौगिकों के लिए विशेष रूप से उपयोगी है जिनमें एक से अधिक असममित कार्बन परमाणु होते हैं। कितने होंगे, एक से अधिक आपके असममित कार्बन परमाणु होंगे, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, ठीक है। तो कह रहा है जो ग्लिसरिक एल्डिहाइड से संबंधित नहीं होते, जिनका एल्डिहाइड से कोई भी संबंध नहीं होता है, ठीक है। प्रत्येक असममित कार्बन परमाणु का या तो आर विन्यास होता है, ठीक है, या कैसा होगा, एस विन्यास होगा। अब देखो दो ही तरह के विन्यास, या आपका आर विन्यास होगा या कैसा होगा, एस, ठीक है। Right hand side R S और आपका लेफ्ट हैंड साइड यानी कि वामावर्त कैसा हो जाएगा, एस विन्यास हो जाएगा। इसलिए एक प्रतिबिंब रूप को आर और दूसरे प्रतिबिंब रूप को क्या कहते हैं, एस कहते हैं, ठीक है। तो इसको हम एक को क्या कह देंगे, आर एस, और दूसरे को क्या कह देंगे, आर कह देंगे, ठीक है। कह रहा है रेशमिक मिश्रण को आर एस से, ठीक, रेशमिक मिश्रण को हम किससे व्यक्त करते हैं, आर और एस से व्यक्त करते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने इससे पहले वीडियो में पढ़ा था कि जो रेशमिक मिक्सचर होता है वो क्या होता है, एल और डी फॉर्म का मिश्रण होता है। तो यहाँ पर आर और एस कॉन्फ़िगरेशन पढ़ रहे हैं, तो इन दोनों का मिश्रण क्या हो जाएगा आपका, रेशमिक मिश्रण, जिसको हम किससे डिनोट करेंगे, आर और एस से डिनोट करेंगे, ठीक है। तो आर और एस से हम क्या करते हैं, इसको व्यक्त करते हैं। कह रहा है इस विधि द्वारा नामकरण निम्न दो पदों में व्यक्त किया जाता है। आप देखो किस तरह से हम इसको नामकरण को व्यक्त करते हैं, लिखते हैं, ठीक है। प्रथम पद, पहला पद, ये बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, नामकरण करने की विधि। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, कह रहे हैं जिस कार्बन परमाणु का विन्यास निर्धारित करना हो उससे संलग्न यानी कि उससे लगे हुए चार प्रतिस्थापियों की पहचान करके उन्हें कोहल इनगोल्ड प्रीलॉग, कोहल इनगोल्ड प्रीलॉग के अनुसार, उनके क्रमानुसार क्या कहता है के आधार पर प्राथमिकता के घटते हुए क्रम को चार अंक, चार अंक, सबसे पहले एक, उसके बाद दो, तीन व चार प्रदान किए जाते हैं। तो किसके आधार पर, ये जो कोहन इनगोल्ड प्रीलॉग वैज्ञानिक थे इन्होंने एक अनुक्रम दिया था, इसी के आधार पर हम क्या करते हैं, प्राथमिकता को घटते हुए क्रम में एक से लेकर चार तक हम मतलब नंबर देते हैं, ठीक है। तो सबसे कम क्या होगा इसका, ये, ठीक है, उससे ज्यादा ये, उससे ज्यादा ये, प्रियोरिटी फर्स्ट क्या होगी, सबसे ज्यादा, ठीक है, ये सबसे ज्यादा प्रियोरिटी फर्स्ट होगी, ठीक है। तो देख अभी हम देखेंगे किस तरह से करते हैं। क्रमांक एक उस परमाणु या समूह को प्रदान किया जाता है जिसकी किसको प्रदान करते हैं? जो आपका एक नंबर होता है वो हम किसे प्रदान करते हैं? कह रहा है जिसकी अग्रता यानी कि प्रियोरिटी सबसे उच्च होती है तो उसको हम क्या करेंगे, नंबर एक देंगे, ठीक है। कह रहा और क्रमांक चार उस परमाणु या समूह को दिया जाता है जिसकी अग्रता सबसे कम यानी कि लोअर प्रियोरिटी होती है। तो एक नंबर सबसे उच्च प्रियोरिटी वाले को और चार नंबर सबसे कम प्रियोरिटी वाले को हम देते हैं, ठीक है। अनुक्रम नियम, अब ये अनुक्रम नियम क्या है, सीक्वेंस रूल क्या कहता है, किस तरह से हम इसको काउंट करेंगे, किस तरह से नंबरिंग करेंगे। वरीयता क्रम ज्ञात करने के लिए अनुक्रम नियम निम्न है, ठीक है। अनुक्रम नियम का हम निम्न प्रकार से इसका उपयोग करेंगे, ठीक है। सबसे पहली बात क्या कह रहा है, नंबर एक कह रहा है असममित का परमाणु पर जुड़े परमाणुओं या समूहों को उनके घटते हुए परमाणु क्रमांक के अनुसार व्यवस्थित करके उनकी वरीयता क्रम एक दो तीन चार ज्ञात करते हैं। अब कोई भी जो एटम है, कोई भी मॉलिक्यूल है, उसमें कार्बन परमाणुओं से, कार्बन परमाणु कैसा होगा, असममित कार्बन परमाणुओं से कितने एटम लगे हुए हैं, ठीक है, कितने एटम आपके लगे हुए हैं, उन सभी को हम क्या करेंगे, समूह को उनके घटते हुए परमाणु क्रमांक, यानी कि सबसे पहले हम सबसे ज्यादा परमाणु क्रमांक देखेंगे, फिर उससे कम, फिर उससे कम के अनुसार हम क्या करते हैं, उनको व्यवस्थित कर लेते हैं और उसी आधार पर हम क्या करते हैं, नंबर एक दो तीन चार देते हैं। यानी कि जिस आइटम या ग्रुप का नंबर सबसे ज्यादा होगा, हम वरीयता सबसे जब मतलब हाई वरीयता उसी को देंगे, ठीक है। परमाणु क्रमांक ज्यादा और इसको प्रियोरिटी ज्यादा देंगे, ठीक है। तो इस आधार पर हम क्या करते हैं, इसको नंबरिंग करते हैं। जैसे कह रहा है क्लोरो ब्रोमो क्लोरो फ्लोरोमेथेन, क्या कह रहा है, ब्रोमो क्लोरो फ्लोरोमेथेन। अब इसमें देखो बी आर भी लगा हुआ है आपका और क्लोरीन भी लगा हुआ है आपका, फ्लोरीन भी लगा हुआ है। तो देखो C H C L B R और एफ, ये तीन, इससे चार ग्रुप, चार एटम्स लगे हुए किससे, कार्बन परमाणु से। कारण में प्रतिस्थापित ब्रोमीन परमाणु क्रमांक कितना है ब्रोमीन का 35, और क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना बता रहा है 17, जो कि आप जानते हैं। फ्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना होता है 9, और हाइड्रोजन का परमाणु कितना होता है 1। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने क्या कर लिया कि जो हमारा असिमेट्रिक कार्बन कार्बन एटम है या असममित कार्बन एटम है किसी मॉलिक्यूल का, उसमें जो भी हमारे एटम्स और ग्रुप लगे हुए हैं उनको हमने सबसे पहले क्या कर दिया, नंबरिंग कर दी, यानी कि कौन से परमाणु या ग्रुप का सबसे ज्यादा परमाणु भार होगा या परमाणु क्रमांक होगा, ठीक है। परमाणु क्रमांक के अनुसार हमने इनको सबको नंबरिंग कर दिया। तो जिसका परमाणु क्रमांक ज्यादा होगा उसको हम नंबर एक देंगे, ठीक है। जिसका सबसे ज्यादा होगा उसको हम नंबर क्या करेंगे, एक देंगे। और इसी आधार पर हम घटते हुए परमाणु क्रमांक के आधार पर हम नंबरिंग कर देते हैं। सबसे कम परमाणु क्रमांक चार नंबर देंगे, ठीक है। तो इसी आधार पर हम इसको क्या करते हैं, नंबरिंग दे देते हैं। तो ये देखिए आपका दे रखा है, यहाँ पर देखो ब्रोमीन, क्लोरीन, फ्लोरीन और आयोडीन, तो इनका जो क्रम क्या हो जाएगा, पहले सबसे ज्यादा क्या होगा, ब्रोमीन, फिर क्या होगा, क्लोरीन, फिर फ्लोरीन, फिर हाइड्रोजन। तो सबसे नंबर एक किसको मिलेगा, ब्रोमीन को, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक ज्यादा है। और नंबर चार हाइड्रोजन को, क्यों, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, एक होता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि आ, मतलब नंबरिंग हम किस तरह से कर देंगे जितने भी ग्रुप लगे होंगे किसी असिमेट्रिक कार्बन परमाणु पर, ठीक है। सेकंड क्या कहता है, सेकंड कहता है यदि असममित कार्बन परमाणु, असममित कार्बन परमाणु, ये बात ध्यान रखने वाली है, मतलब कार्बन से चारों ग्रुप लगे हुए कैसे होंगे, डिफरेंट होंगे, ए बी सी और डी, ऐसा नहीं है ए ए बी बी, तो ये डिफरेंट नहीं हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या होगा, असममित कार्बन परमाणु सभी कैसे होंगे, डिफरेंट होंगे। कह रहा है से जुड़े दो या अधिक परमाणु एक हो, कह रहा है दो या अधिक परमाणु एक हो, तो ऐसी दशा में आप क्या करेंगे, वरीयता क्रम ज्ञात करने के लिए पहले इन परमाणुओं से जुड़े अन्य परमाणुओं, दूसरा हो सकता है, तीसरा हो सकता है, आदि के परमाणु क्रमांकों की तुलना करते हैं। अब देखो कोई भी हमारा असममित कार्बन परमाणु है जिससे दो या अधिक परमाणु जुड़े हों, जो कि कैसे हो, सेम हो, ठीक है, तो उसको हम उसको मतलब वरीयता क्रम किस तरह से हम ज्ञात करेंगे, तो उससे जो अन्य परमाणु जुड़े हैं वह दूसरा हो सकता है, तीसरा हो सकता है, उनके परमाणु क्रमांकों की तुलना करते हैं, ठीक है। किस तरह से करेंगे, सबसे पहले अगर हम बात करें तो आपको दे रखा है ये, ठीक है, क्या दे रखा है, नंबर एक कार्बन, नंबर दो है क्या, हाइड्रोजन। तो यहाँ पर देखो कार्बन की बात करें तो परमाणु क्रमांक कितना है, छः। हाइड्रोजन की बात करें तो परमाणु क्रमांक आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है। हाइड्रोजन का कितना हो जाएगा परमाणु क्रमांक एक, ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा, ओ सॉरी कार्बन का छः, ठीक। ऐसे ही इस वाले की अगर हम बात करें तो इसमें देखो हाइड्रो कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना है, छः, यहाँ पर कार्बन की बात की जा रही है, ठीक है। यहाँ हाइड्रोजन का कितना, दूसरे कार्बन का कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। यहाँ केवल हाइड्रोजन है, इसका कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है, एक नंबर दो और तीन। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इसमें क्या है, इसमें देखो कितने कार्बन है, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तो तीनों का छः छः हो जाएगा, ये छः छः, और ये क्या रहेगा, एक हाइड्रोजन जिसका कितना हो जाएगा, एक, ठीक है। तो ये नंबरिंग मतलब इनकी तुलना कर लेते हैं। तो इसमें अगर सबसे पहले प्रियोरिटी देने की बात की जाए तो सबसे पहले आप किसको दोगे, नंबर एक हम इसको देंगे और नंबर सॉरी दो और ये तीन, इन तीनों में से आप प्रियोरिटी किसको दोगे, यानी कि पहला नंबर किसको दोगे, जिसका परमाणु क्रमांक ज्यादा होगा उसी को हम पहला नंबर देंगे। तो हम कह सकते हैं कि ये जो पहला थर्ड वाला है इसकी प्रियोरिटी क्या होगी, इनकी तुलना में ज्यादा होगी। क्या हो जाएगा इसका क्रम, क्या हो जाएगा थ्री, उसके बाद क्या हो जाएगा टू, उसके बाद क्या हो जाएगा वन। तो ये हो गया आपका प्रियोरिटी का ऑर्डर, ठीक है। तो आर एस आर और एस नेमिंग करते समय सबसे पहले हम किसको देंगे, इसको, इसका परमाणु क्रमांक ज्यादा है इन दोनों की तुलना में, ठीक है। और इन दोनों की पहले दूसरे की तुलना करें तो इसका हो जाएगा सेकंड वाले का, ठीक है, यानी कि थर्ड नंबर किसको मिलेगा, फर्स्ट वाले को थर्ड नंबर मिलेगा। ये होता है हमारा नंबरिंग करने का सीक्वेंस, ठीक है। तो चलिए देखते हैं किस तरह से इनकी नंबरिंग करते हैं, किस तरह से हम इनका नाम लिखते हैं।
तो कह रहा है मैथिल समूह यानी कि सी एच थ्री ऊपर हमने देखा था समूह में प्रयुक्त कार्बन से दूसरे परमाणु तीनों हाइड्रोजन लगे हैं, ठीक है, जिनका परमाणु क्रमांक कितना है, एक है, परमाणु जुड़े हुए हैं। जबकि एथिल समूह जो दूसरा हमारा था सी टू एच फाइव समूह में प्रथम कार्बन समूह से दूसरे परमाणु से एक कार्बन समूह यानी कि परमाणु क्रमांक छः तथा अन्य हाइड्रोजन परमाणु क्रमांक कितना हाइड्रोजन का एक है, ठीक है। तो उसमें क्या लगा हुआ है, एथिल की अगर हम बात करें तो उसमें कितने कार्बन लगे हुए, एक कार्बन से एक अगला कार्बन लगा हुआ है, उससे क्या लगा हुआ है और हाइड्रोजन लगा हुआ है, ठीक है। अतः एथिल समूह की मैथिल समूह से वरीयता का क्रम कैसा हो जाएगा, अधिक हो जाएगा, ठीक है। यानी कि सी एच थ्री से जो हमने ऊपर देखा था सी टू एच फाइव की वरीयता का क्रम कैसा हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। इसी प्रकार एन प्रोपिल समूह की वरीयता एथिल समूह से अधिक हो जाएगी। एन प्रोपिल कितना हो, जा, हो जाएगा, सी थ्री आपका हो जाएगा और एच कितना हो जाएगा, आठ, ठीक। ये हो गया आपका मेथिल प्रोपिल समूह। तो इसकी वरीयता ज़्यादा हो जाएगी इसकी तुलना में, और इसकी तुलना में इसकी वरीयता ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो कह रहा है नंबर थर्ड, तीसरा कह रहा है, कह रहा है द्विबंध या त्रिबंध वाला परमाणु ए, ठीक है, कोई भी परमाणु हो सकता है, क्रमशः दो या तीन ए परमाणु के समान माना जाता है। कोई भी ऐसा बॉन्ड, ऐसा मतलब अणु है जिसपे डबल बॉन्ड लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है, डबल बॉन्ड आपका लगा हुआ है, और उस डबल बॉन्ड से कोई भी आपका एटम्स या मॉलिक्यूल कनेक्ट है तो उसको हम किसके बराबर मानते हैं, दो के बराबर मानते हैं। किसके बराबर मानते हैं, दो या तीन। अगर डबल बॉन्ड से है तो दो के बराबर मानेंगे। मान लो किसी कार्बन के डबल बॉन्ड से ए ए एटम लगा हुआ है तो उसको हम किसके बराबर मानेंगे, उसको हम मानेंगे कि वह कितनी बार है, वह दो बार लगा हुआ है, ठीक है। ये आप इसको इस तरह से लिख सकते हो। अगर किसी कार्बन से ट्रिपल बॉन्ड द्वारा कोई भी एटम लगा हुआ है तो हम उसको कितने कितने के बराबर मानेंगे, तो हम मानते हैं कि वह तीन बार लगा हुआ है। कितने बार लगा हुआ है, तीन बार लगा हुआ है। जैसे सी एच ओ आपके सामने आएगा तो सी एच ओ की अगर हम बात करें तो ये इसमें ऑक्सीजन जो है कार्बन से डबल बॉन्ड द्वारा जो है लगा रहता है, ठीक है। तो हम इस वाले को ये मानते हैं कि ये कार्बन, इस कार्बन से दो बार ऑक्सीजन लगा हुआ है, ठीक है, यानी कि इसको हम दो बार ऑक्सीजन को काउंट करेंगे, ठीक है। ये कहने का तात्पर्य है इसका। इसके आगे तो क्या इस प्रकार अगर आपको सी एच ओ ग्रुप मिल जाए तथा C H two O H मिल जाए तो इसमें बात करें सी एच ओ की वरीयता अधिक होगी। किसकी अधिक होगी, सी एच ओ की। अब देखो यहाँ पर दो हाइड्रोजन और एक तीन हाइड्रोजन, यहाँ पर एक ही हाइड्रोजन है, कार्बन एक, यहाँ पर कार्बन एक है, लेकिन ये जो सी एच ओ ग्रुप लगा हुआ है इसको हम किस तरह से मानेंगे, इसको हम मानेंगे कि इस पे दो ऑक्सीजन लगे हुए हैं। कितने लगे हुए हैं, दो ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन कार्बन से दो बॉन्ड, दो बॉन्ड द्वारा कनेक्ट है, जैसे कि हमने ऊपर पढ़ा है।
ये डबल बॉन्ड द्वारा कोई एक एटम लगा उसको हम दो बार मानेंगे, ट्रिपल बॉन्ड द्वारा अगर कोई एक एटम लगा उसको हम कितनी बार मानेंगे, तीन बार। तो यहाँ पर हम कितनी बार मानेंगे ऑक्सीजन को, दो बार मान लेंगे, ठीक है। तो जैसे अगर हम बात करें, कह रहा सी एच ओ किसके बराबर है, सी एच ओ बराबर हो जाएगा आपका कार्बन, एक ऑक्सीजन दूसरा ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना हो जाएगा, आठ और आठ सोलह और एक हाइड्रोजन, तो ये कितना हो गया आपका, हो जाएगा सत्रह परमाणु क्रमांक, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम इसके बाद बात करें उसका कितना हो गया आपका सत्रह हो गया। इसके बाद अगर सी एच टू ओ एच की अगर हम बात करें तो ये किसके बराबर है, ये आपका हो जाएगा कार्बन से देखो क्या लगा है, एक ओ एच लगा हुआ है ये वाला आपका, और दूसरा क्या है ये ये एच लगा हुआ है। तो इसकी हम बात करें तो ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा आठ और एक हाइड्रोजन का एक नौ और एक ये कितना हो गया, ये कुल मिलाकर कितना हो जाएगा आपका दस। तो सबसे ज्यादा नंबर आप पहला किसको देखो, इसका, क्योंकि इसका कितना था सत्रह, ठीक है। तो ये सोलह दस वाला कम है, तो प्रियोरिटी ऊपर वाले को पहले मिलेगी ना कि इस वाले को, ठीक है, ये ध्यान रखना। कह रहा उपर्युक्त नियम के आधार पर लैक्टिक अम्ल के दो प्रतिबिंब दो प्रतिबिंब समावयव निम्न प्रकार हैं। तो ये हम किसकी बात कर रहे हैं, लैक्टिक एसिड की, किसकी, एल ए की हम बात करेंगे यहाँ पर, जिसके दो समावयवी आपको नीचे देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। ये दो समावयवी रहे इसके लैक्टिक एसिड के। अच्छा, क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा लॉन्ग है, यानी कि थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, तो वीडियो थोड़ा सा लंबा रहने वाला है, ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ। और जो है ये तो ये हमारी किसका है, एल ए के दो समावयवी आपको दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर हम बात करें एल ए की, तो क्या होता है C H O H C double O H, इसका फार्मूला क्या होता है सी एच और O H C double O H, ये आपका हो जाता है एल ए का फार्मूला, ठीक है, C H O H C double O H. तो यहाँ पर देख लो, ये ये इस वाले कार्बन से एक तो आपका सी डबल ओ एच लगा हुआ है, दूसरा क्या लगा हुआ है सी एच थ्री, और थर्ड क्या है ओ एच, और फोर्थ क्या है आपका एच। तो इसकी अगर हम बात करें, इसका दूसरा अगर इसकी मिरर इमेज की बात की जाए, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम इसकी मिरर इमेज की बात करें, यानी कि एम आई की अगर हम बात करें, तो यहाँ पर मिरर लगा दो तो जस्ट ऐसा ही बन जाएगा। सी डबल ओ एच ऊपर है आपका, सी डबल ओ एच ऊपर रहेगा, ये वाला ग्रुप पास में है तो ये वाला भी पास में रहेगा, ये दूर है तो ये कहाँ हो जाएगा दूर, और ये जो लगा हुआ हाइड्रोजन ये कहाँ है, पीछे है आपके, क्या है पीछे, यानी कि किसी भी एटम या मॉलिक्यूल जो कि पीछे लगा रहता है उसको हम, जिसका मतलब नेमिंग करते समय जिसको कम प्रियोरिटी मिलती है उसको हम क्या मान लेते हैं, अपने से दूर मान लेते हैं, ठीक है। बाकी जो तीन होते हैं जिनको हाई प्रियोरिटी मिली होती है उनको हम अपनी तरफ मान लेते हैं। तो मान लिया हाइड्रोजन बिल्कुल पीछे की तरफ है, ठीक है, बिलो the plane है। तो यहाँ पर हम अगर नंबरिंग की बात करें तो देखो सबसे पहले किसको देखोगे, इस वाले कार्बन से डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ है, ये कार्बन, इस वाले कार्बन से डायरेक्ट कौन सा जुड़ा हुआ है, ये कार्बन, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना हो गया छह। इस वाले कार्बन से डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ, ऑक्सीजन, तो इसके लिए परमाणु क्रमांक कितना हो जाएगा आठ। तो इनमें देख लो सबसे पहले किसको नंबरिंग मिलनी चाहिए, तो यहाँ पर नंबरिंग एक किसको मिलेगी, नंबर एक मिलेगा आपका इसको ओ एच वाले को, ठीक है।
सेकंड अगर आप आगे बढ़ोगे तो इनमें आपको देखना दो नंबर किसको दिया जाएगा, तो दो नंबर देखो यहाँ कार्बन, यहाँ कार्बन बराबर है, यहाँ क्या है हाइड्रोजन, यहाँ क्या है ऑक्सीजन, तो दो नंबर हम इस वाले ऊपर वाले मॉलिक्यूल को दे देंगे, यानी कि सी डबल ओ एच को ग्रुप को हम दे देंगे, ठीक है। और थर्ड हम किसको दे देंगे, यहाँ तो केवल हाइड्रोजन है तो इसको क्या मिल जाएगा, फोर मिल जाएगा, यहाँ क्या है सी एच थ्री तो इसको क्या मिल जाएगा थर्ड। अब देखो राउंडिंग किधर होती है, एक से दो की ओर जाते हुए कहाँ पहुंचेंगे, एक से दो और तीन की ओर जाते हुए हम क्या करेंगे उसको राउंड घुमाएंगे, देखो कहाँ पहुंच जाएंगे, एक ये है, दो ये है और तीन ये, तो हम इधर से चलेंगे एक फिर दो और ये तीन पे आ गए, तो ये कैसा हो गया आपका क्लॉकवाइज। तो जब क्लॉकवाइज होता, होता है तो वो कंडीशन हमारी कौन सी कहलाती है, आर कंडीशन कहलाती है। क्या कहलाती है, आर, ठीक है, रेक्टस कंडीशन कहलाती है। नेक्स्ट अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर देखो सबसे पहले इसको नंबर एक मिलेगा क्योंकि इसके कार्बन से सीधे ऑक्सीजन लगा हुआ है, यहाँ कार्बन कार्बन लगे हुए, तो यहाँ पर और इसको कौन सा मिल जाएगा, फोर्थ मिल जाएगा, ठीक है, सबसे कम परमाणु क्रमांक है उसका। इसको कौन सा मिल जाएगा, ओ ओ लगा हुआ है तो इसको हम क्या दे देंगे, दो नंबर दे देंगे, और ये क्या बच गया आपका, थ्री बच गया। तो आप यहाँ से चलोगे एक दो और फिर के यहाँ जाओगे तीन, तो यहाँ से अगर आप चलना शुरू करोगे तो कुछ इस तरह से आपको इसकी कॉन्फ़िगरेशन प्राप्त होगी, ठीक है। तो हम कह सकते हैं ये कैसा हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज में घूम रहा है, तो इसका क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा, ठीक, क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा, ठीक है, सिनिस्टर हो जाएगा। तो ये आपको आर और एस कॉन्फ़िगरेशन पढ़ना है इसी तरह से, जैसे अभी यहाँ पर नंबरिंग की है इसी तरह से नंबरिंग करनी है। इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, ठीक है, जो हम सभी कराएंगे। नेक्स्ट इसके बाद कह रहा है, इसके बाद कह रहा है अनुक्रम नियम के अनुसार, जो अनुक्रम नियम होता है मतलब नंबरिंग हमें किस तरह से देनी है उसके अनुसार कह रहा है लैक्टिक अम्ल के असममित कार्बन परमाणुओं से जुड़े चारों समूह परमाणु, ठीक है, ये जो लगे हुए हैं आपके चारों समूह या परमाणु की वरीयता क्रम निम्न प्रकार आर तथा एस विन्यास चित्रानुसार है। इनकी जो वरीयता हमने जो नंबरिंग दी थी वो निम्न प्रकार है, यानी कि हमने OH को क्या दिया था, नंबर एक दिया था, और सी डब्ल्यू एच को हमने क्या दिया था, नंबर दो दिया था, और सी एच थ्री को हमने क्या करा था, नंबर तीन दिया था, और नंबर चार हमने किसको दिया था, हाइड्रोजन को दिया था, ठीक है। तो वरीयता क्रम इनका क्या हो जाएगा, कुछ इस तरह से आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। किस आधार पर, यहाँ पर जो ऑक्सीजन था वो डायरेक्ट कार्बन से लगा हुआ था, तो इसकी हम बात करें तो इसका कितना हो जाएगा, एक हो, आठ हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्या था हमारा, केवल कार्बन लगा हुआ था दूसरे वाले कार्बन से, तो इसका परमाणु क्रमांक कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। थर्ड की हम बात करें तो वहां पर भी कार्बन लगा हुआ था, तो इसका परमाणु क्रमांक कितना हो जाएगा, छह, छह। फोर्थ क्या था हमारा, हाइड्रोजन लगा हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जो आठ है इसको हम नंबर एक देंगे क्योंकि आगे हमारा क्या है हाइड्रोजन, इसमें भी आगे इसमें क्या है, इसमें ऑक्सीजन है, तो यहाँ पर एक एक नंबर इसको दे दिया, ठीक है, इसकी कहानी खत्म। अब हमें इनमें देखना है दूसरा और तीसरा हम किसको देंगे, तो यहाँ देखो कार्बन, फिर क्या है ऑक्सीजन, और यहाँ पर क्या आ गया आपका हाइड्रोजन, ठीक है। तो इसका परमाणु क्रमांक ज़्यादा होगा तो इसको नंबर हम दो दे देंगे। नेक्स्ट इसकी कहानी खत्म, अब हमारे पास ये दो बचे, तो इसमें अगर हम देखेंगे कार्बन, ठीक है, और यहाँ पर क्या है आपका हाइड्रोजन, जो कि इसका परमाणु क्रमांक ज़्यादा हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे थर्ड इसको दे देंगे और फोर्थ हम क्या करेंगे इसको दे देंगे। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, नंबरिंग करते हैं और उसी हिसाब से हम राउंडिंग करते हैं, ठीक है। आपको कहाँ जाना है, लेफ्ट क्लॉकवाइज जाना है या एंटी क्लॉकवाइज जाना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका नंबरिंग। सो सॉरी, ये क्या हुआ, ये आ गया हमारा, ठीक है, नंबरिंग कर दी हमने। अब हम ओ नो कहाँ पहुँच गए भाई, ज़्यादा आगे क्यों पहुँच गए, ये ये पढ़ना है, ठीक है। कह रहा प्रकाशिक घूर्णन आर तथा एस प्रतीक। अभी जो आर और एस प्रतीक हो, होते हैं इनको देखो क्या कह रहा है, कह रहा है किसी यौगिक के प्रा, आ, क्या है प्रकाशिक घूर्णन तथा उसके आर एवं एस विन्यास में, प्रकाशिक घूर्णन या आर एवं एस विन्यास में कह रहा है कोई संबंध नहीं होता है। प्रकाशिक घूर्णन जो हमने पहले पढ़ा था, ठीक है, प्लेन पोलराइज लाइट का एक तरफ क्लॉकवाइज है एंटी क्लॉकवाइज में जो उसका रोटेशन था उसको हम क्या कह रहे थे प्रकाशिक घूर्णन। और ये पे ये क्या आपका आर एस आर और एस कॉन्फ़िगरेशन, तो इनके इनमें आपस में कोई संबंध नहीं है, ऐसा कह रहा है। कह रहा अतः प्रकाशिक सक्रिय सक्रिय यौगिक के पूर्ण वितरण के लिए, प्रकाशित सक्रिय यौगिक के पूर्ण वितरण के लिए उसके विन्यास आर एस तथा उसके घूर्णन की दिशा दक्षिणावर्त या वामावर्त अर्थात प्लस या माइनस, जिसको हम डी फॉर्म या और एल फॉर्म कहते थे, दोनों का वर्णन करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों का वर्णन करना करना पड़ेगा, ठीक है, किसका आर एस और किसका उसके जो कॉन्फ़िगरेशन बनते थे एल और डी फॉर्म, इन सबका हमें क्या करना पड़ेगा, वर्णन करना पड़ेगा, ठीक है। कह रहा उदाहरण की अगर हम बात करें तो कह रहा है bromo chloro fluoro iodomethane, bromo chloro fluoro iodomethane के फिशर प्रक्षेपण प्रक्षेप को निम्न दो प्रतिबिंबों रूप प्रतिबिंब रूपों में असममित कार्बन से जुड़े हुए परमाणुओं जैसे आयोडीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, क्लोरीन, फ्लोरीन को अग्रता क्रम में क्रमशः एक, दो, तीन व चार अंक प्रदान किए जाएंगे। किस तरह से किए जाएंगे? जैसे अगर हम बात करें कि ये जो हमारे पास दे रखा है chloro, fluoro, bromine, bromo, iodo, तो इसमें अगर हम नंबरिंग की बात करें तो सबसे ज़्यादा नंबर किसको दिया जाएगा, जिसका परमाणु क्रमांक सबसे ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर देखो सबसे कम पहले कौन आता है आपका, फ्लोरीन आता है, परमाणु क्रमांक कितना हो जाता है नौ। उसके बाद आ, क्या आता है, क्लोरीन, परमाणु क्रमांक आपका कितना हो जाता है थर्टी सेवन हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका क्या आता है ब्रोमीन, जिसका परमाणु क्रमांक आपका कितना हो जाता है थर्टी फाइव हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या आता है आपका आयोडीन, जिसका परमाणु क्रमांक लगभग वन ट्वेंटी के या सेवेंटी के आसपास हो जाता है, ठीक है, मतलब इससे ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो सबसे फर्स्ट प्रियोरिटी किसको देंगे हम, आयोडीन को, ठीक है। फर्स्ट प्रियोरिटी आपको किस आ, किसको मिलेगी, कहाँ चला गया ओ, यहाँ पर तो फर्स्ट प्रियोरिटी आप किसे देंगे, सबसे पहले किसको देंगे हम, फ्लोरीन, आयोडीन को, क्योंकि आयोडीन ऊपर से नीचे आने पर सबसे नीचे आता है तो उसका परमाणु क्रमांक भी सबसे ज़्यादा होगा। उसके बाद किसका होगा, ब्रोमीन का, उसके बाद क्लोरीन का, और सबसे ऊपर क्या आता है फ्लोरीन, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा कम नंबर किसको मिलेगा, फ्लोरीन को मिलेगा, यानी कि इसकी जो नंबरिंग है वो कैसी आएगी, बहुत ही लोअर आएगी, ठीक है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड की ओर हम चलते हैं तो क्या हो जाएगा, इधर से आप इधर जाओगे तो आपको कौन सा मिलेगा, यानी कि राइट क्लॉकवाइज हो रहा है, तो क्लॉकवाइज को हम क्या कहते हैं, आर से इसको हम डिनोट करते हैं, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें, मिरर लगा दो इसकी मिरर इमेज की अगर हम बात करें तो सी एल यहाँ पे आ जाएगा आपका, और आयोडीन यहाँ पहुँच जाएगा, ब्रोमीन जहाँ है वहीं रहेगा, फ्लोरीन जहाँ है वहीं रहेगा, ठीक है। तो इसको नंबरिंग दे दो एक, ब्रोमीन को दो, क्लोरीन को तीन, फ्लोरीन को चार। तो इधर अगर घूम के आओगे तो क्या मिलेगा आपको, अपोजिट, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज, तो इसको हम क्या कहते हैं, एस कहते हैं, ठीक है, सिनिस्टर के नाम से जानते हैं। तो ये हो जाएगा आपका नेमिंग, यानी कि नामकरण हम किस तरह से इसको आर एस कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे, ठीक है। अगर हम फिशर की बात करें, ठीक है, किसकी, द्वितीय पद, सेकंड अगर हम मेथड की बात करें या सेकंड स्टेप की बात करें तो कह रहा है फिर अणु का चतुष्फलकीय आणविक मॉडल बनाकर चतुष्फलक को इस प्रकार से देखते हैं, उसका हम क्या करेंगे, चतुष्फलकीय आणविक मॉडल बना लेंगे, ठीक है। उसको हम टेट्राहेड्रल में जो है उसको ए, मतलब अरेंज कर लेंगे, ठीक है, इस तरह से।
अपने हिसाब से इसको हम अरेंज कर लेंगे। तो हम इस प्रकार देखते हैं कि सबसे कम वरीयता यानी कि प्रेफरेंस, जिसको सबसे कम प्रेफरेंस मिली है का परमाणु चार अंक वाला, जिसको कम मिलेगा वो चार अंक वाला परमाणु होगा। कह रहा है यह समूह हो आपका, तो कह रहा है हमारी दृष्टि में सबसे दूर रहे, किधर रहे, हमसे दूर रहे, ठीक है, डायरेक्टेड अवे फ्रॉम अस, अर्थात चार अंक वाले समूह को हम अपने से दूर रखते हैं, यानी कि उसको पीछे मान लेते हैं। बाकी जो तीन परमाणु या समूह होते हैं वो हमारी ओर निर्दिष्ट रहते हैं, यानी कि हमारी तरफ वो लगे रहे। कह रहा फिर इन तीन समूहों या समूहों का घटता हुआ वरीयता क्रम क्या हो जाएगा, वन टू थ्री, क्या हो जाएगा वन टू थ्री, ये सबसे ज्यादा हो जाएगा वन, टू कम और थ्री उससे कम, ऐसा हम देखते हैं। क्रम को देखने के लिए एक बार तीन के बीच में, एक बार तीन के बीच में हम क्या करते थे, मुड़ा हुआ तीर रख देते हैं। क्या कर देते हैं, मुड़ा हुआ हमें तीर रख देते हैं, जो एक से प्रारंभ होकर दो से होता हुआ तीन पर समाप्त होता है। कहाँ चलेगा, एक से चलेगा और दो से घूमता हुआ कहाँ रुक जाएगा, तीन पे जाकर रुक जाएगा, ठीक है, एक दो और ये तीन, कुछ इस तरह से। कह रहा है यदि यह यदि यह क्रम घड़ी की दिशा अर्थात दक्षिणावर्त यानी कि क्लॉकवाइज होता है, तब इस कार्बन परमाणु का जो विन्यास होता है वो कैसा होगा, आर होगा। अगर क्लॉकवाइज होता है यह क्रम तो कैसा होगा विन्यास उस कार्बन परमाणु का, आर होगा। कह रहा है यदि घटना यदि घटता हुआ वरीयता क्रम घड़ी की विपरीत दिशा में यानी कि एंटी क्लॉकवाइज में होता है तो इसका एस विन्यास होगा, तो विन्यास कैसा होगा आपका, एस हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है आर रेक्टस शब्द से लिया गया है, जिसका मतलब क्या होता है, कह रहा है जिसका लैटिन भाषा में अर्थ होता है दायां, क्या होता है दायां, ठीक है, यानी कि राइट क्लॉकवाइज में हम चल रहे हैं। एस सिनिस्टर शब्द लिया गया है जिसका लैटिन भाषा में मतलब क्या होता है, जिसका लैटिन भाषा में अर्थ होता है बायां, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। राइट जो आर है रेक्टस लैटिन लैटिन शब्द, लैटिन भाषा का शब्द है जिसका मतलब क्या होता है दायां। जो एस है वो भी एक लैटिन भाषा का शब्द है सिनिस्टर, जिस, जिसका मतलब क्या होता है बायां। तो ये दोनों आपको याद रखना। कह रहा ब्रोमोक्लोरो फ्लोरो आयोडोमेथेन के फिशर सूत्र संगत चतुष्फलकीय। अब हम क्या करेंगे, जो ऊपर हमने देखा था ब्रोमोक्लोरो फ्लोरो आयोडोमेथेन का उसका फिशर सूत्र संगत चतुष्फलकीय मॉडल को चित्र द्वारा दर्शाया जा सकता है, जो इनके क्रम से नंबर फर्स्ट are व सेकंड एस विन्यास, पहला क्या होगा आर और दूसरा क्या होगा आपका एस विन्यास, ठीक है। किस तरह से होगा अभी हम देखते हैं। एस विन्यास संगत है, ठीक, तो ये आपका हो जाएगा क्लोरोफ्लोरो आयोडोमेथेन। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो सबसे फर्स्ट प्रियोरिटी किसको मिलेगी, आयोडीन को, सेकंड प्रियोरिटी किसको मिलेगी, ब्रोमीन को, थर्ड प्रियोरिटी किसको मिलेगी, क्लोरीन को, फोर्थ किसको मिलेगी, मिलेगी फ्लोरीन को। तो हम मान लेते हैं जिसको कम प्रियोरिटी मिलती है, ठीक है, उसको हम अपने से दूर मान लेते हैं। तो ये क्या मान लिया है कि ये पूरा हमारा जो कार्बन एटम है इसके जो तीन लगे हुए हैं जिनको फर्स्ट सेकंड थर्ड नंबर मिला वो इधर की ओर है, जो फोर्थ है वो क्या है अभी फ्रॉम the plane मान लेंगे, ठीक है, उसको हम पीछे मान लेंगे। तो फ्लोरीन कहाँ है, पीछे की ओर है, तो इसको अगर हम चलेंगे तो कहाँ पहुंचेंगे, वन टू और ये कहाँ आ गए, थ्री पे आके ये समाप्त हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि इसका क्या हो जाएगा, आर कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आर कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, इसकी एम आई हो जाएगी, यानी कि मिरर इमेज हो जाएगी। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसको आयोडीन को फर्स्ट नंबर हम देंगे, ठीक है, आयोडीन को फर्स्ट नंबर यहाँ पर मिलेगा देखने को, आयोडीन को आपका फर्स्ट मिलेगा, ब्रोमीन को सेकंड मिलेगा और क्लोरीन को आपका कौन सा मिलेगा, थर्ड मिलेगा देखने को, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, ठीक, फर्स्ट सेकंड और ये आपका हो जाएगा थर्ड क्लोरीन वाला, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम इधर से आएंगे फर्स्ट सेकंड और थर्ड होते हुए तो हम कहाँ आ जाएंगे, इधर आ जाएंगे क्लोरीन की तरफ, ठीक। वन मिनट, तो ये क्या आ जाएगा, इसका क्रम कैसा आ जाएगा, इधर आ जाएगा, ठीक है, फर्स्ट सेकंड और थर्ड। तो इसकी अगर हम बात करें तो एंटी क्लॉकवाइज, जो एंटी क्लॉकवाइज होगा वो क्या दर्शाएगा, आर, क्या ओ सॉरी एस दिखाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया एस और आर। नेक्स्ट देखो किस तरह से इसका हम विन्यास चित्र जैसे कि अभी ऊपर देखा था आपने, ठीक है, उसमें क्या है, चतुष्फलकीय प्रदर्शन किया गया, ठीक है, टेट्राहेड्रल। नेक्स्ट कह रहा है चतुष्फलकीय रूप को फिशर के प्रक्षेपण रूप, ठीक है, फिशर के प्रक्षेप रूप प्रोजेक्शन फार्मूला के द्वारा भी हम क्या कर सकते हैं, इसको प्रदर्शित किया जा सकता है। चतुष्फलकीय रूप में जो समूह हमारी दृष्टि से सबसे दूर होता है उसे हम प्रक्षेप सूत्र की ऊर्ध्वाधर रेखा, प्रक्षेप सूत्र की ऊर्ध्वाधर रेखा के नीचे की ओर प्रदर्शित किया जाता है। जो हमसे दूर होता है उसे हम कहाँ मान लेंगे, ऊर्ध्वाधर रेखा के सबसे नीचे मान लेंगे, ठीक है, सबसे नीचे मान लेंगे। जैसा कह रहा है, जैसा निम्नलिखित चतुष्फलकीय रूप या संदर्शन सूत्र को फिशर प्रक्षेप द्वारा परिवर्तित करना, ठीक है। तो किस तरह से हम इसको परिवर्तित करेंगे, जैसे हमें ये दे रखा है, ये देखो ये दे रखा है, ठीक है, नंबर एक आपको चतुष्फलकीय रूप, ये आपका क्या है, चतुष्फलकीय रूप है, जिसमें हमने माना है कि जो हमारा OH ग्रुप है ये कार्बन से सीधे ऑक्सीजन लगा हुआ है, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको नंबर एक दे देंगे। यहाँ पर कार्बन लगा हुआ है, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है छः, ऑक्सीजन का कितना होता है आठ, यहाँ पर भी कार्बन लगा हुआ है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले इनमें देखा जाए तो, और इसका कितना होता है एक, तो इनमें देखा जाए तो सबसे पहले ऑक्सीजन का नंबर ज़्यादा है यहाँ पर, तो ऑक्सीजन को हम क्या करेंगे, नंबर एक दे देंगे। नेक्स्ट अगर हम इन दोनों में अंतर देखें, ठीक है, इसमें और इसमें, इन दोनों में अगर हम अंतर देखें तो इसमें देखो क्या लगा हुआ है सी एच ओ, जहां पर हमने देखा था कि सी एच ओ लगा हुआ हो, इस तरह से लगा होगा सी एच ओ, ठीक है, एच और ओ, तो ये डबल बॉन्ड से कार्बन, डबल बॉन्ड कार्बन से कोई भी एटम लगा हो तो उसको हम मानते हैं कि वो दो बार है, कितने बार है, दो बार है। तो हम मानेंगे कि यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो कितनी बार है, दो बार है, तो आठ आठ कितने हो जाएंगे, सोलह, लेकिन यहाँ पर कितनी बार है, एक ही बार है, तो दो नंबर हम इसको देंगे और थ्री नंबर हम इस वाले को देंगे, ठीक है। और हाइड्रोजन रह गया एक परमाणु क्रमांक, तो हम सबसे कम नंबर इसको देंगे चार, ठीक है। अब हम देखो किधर से चलेंगे, एक से दो तीन की ओर, कहाँ चलेंगे, एक दो तीन, तो एक क्या हो जाएगा आपका ये है, ठीक है, और दूसरा क्या है ये है, और तीसरा आपका क्या है ये यहाँ पर आ गया। तो ये कैसा चल रहा है, ये आपका कैसा चल रहा है, यानी कि क्लॉक की डायरेक्शन में चल रहा है, ठीक ठीक। तो ये क्या हो जाएगा आपका आर कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम इसके इसको देखो फिशर प्रक्षेप के रूप में अगर हम किस तरह से विन्यासित करते हैं, तो फिशर में अगर हम देखेंगे तो फिर अभी हमने देखा था कि जिसको कम प्रियोरिटी मिलती है उसको क्या करते हैं, ऊर्ध्वाधर लाइन के बिल्कुल नीचे हम मान लेते हैं। तो यहाँ पर देखो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। ऊपर क्या है आपका OH ग्रुप, नीचे क्या लगा हुआ है, यहाँ पर क्या मान लिया आपका CHO, और ये जो लगा हुआ है CH2OH, ये किधर आ गया आपका, ये आ गया CH2OH, और ये आपका क्या आ गया हाइड्रोजन, ठीक है। तो ये क्या है फिशर प्रक्षेप सूत्र, फिशर प्रक्षेप सूत्र ये किस, इसको हम क्या करेंगे, अब इसको हम इस तरह से अरेंज करेंगे कि जो हमारा कम प्रियोरिटी वाला एटम या ग्रुप है वो बिल्कुल नीचे आ जाए, ऊर्ध्वाधर के कहाँ आ जाए, नीचे आ जाए। तो इसको हम किस तरह से, इसको हम क्या करेंगे, एक्सचेंज कर देंगे, ठीक है। तो एक्सचेंज क्या होगा, हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाएगा और ये यहाँ पहुंच जाएगा यहाँ पर। ये एक्सचेंज हमारा फर्स्ट कहलाता है। सेकंड एक्सचेंज क्या होगा, सेकंड एक्सचेंज होगा OH आपका यहाँ पर आ जाएगा और ये वाला CH2OH आपका OH की जगह पे चला जाएगा, ठीक है। तो हमें क्या मिलते हैं यहाँ पर, दो एक्सचेंज मिलते हैं। कितने एक्सचेंज मिलते हैं, दो एक्सचेंज मिलते हैं और हमें मूल एक मॉलिक्यूल प्राप्त हो जाता है जिसका हमें आर और एस निकालना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो हमें क्या मिल गया, कुछ इस तरह का मॉलिक्यूल जो है प्राप्त हो गया है, ठीक है। यहाँ से अब देखो इसको सबसे कम प्रियोरिटी मिलती है, उसके बाद इसको क्या मिल जाएगा, इसको नंबर एक मिल जाता है, ठीक है, इसको नंबर दो मिल जाता है, इसको नंबर तीन मिल जाता है आपका। तो अगर हम इसकी बात करें, इसमें अगर हम बात करें तो एक से आप कहाँ जाओगे, ओ सॉरी ये नहीं होगा, एक से आप कहाँ जाओगे, इधर होते हुए आप इधर जाओगे, ठीक है, एक फिर दो फिर तीन। तो ये आपका क्या कहला, कैसा है, ये आपका कैसा है, क्लॉकवाइज, ठीक है, कैसा है, क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज बराबर क्या होता है आपका, आर हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा फिशर प्रक्षेप सूत्र। लेकिन इसमें हमें बताना नहीं, ये कह रहा है कि इस तरह से हम इसको अरेंज करते हैं कि जो सबसे कम प्रियोरिटी वाला मालिक आ, हमारा एटम या ग्रुप होता है उसको हम क्या कर रखते हैं, बिल्कुल नीचे रखते हैं, ठीक है। तो ये आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट कह रहा इस आधार पर चित्र में दर्शाए गए यौगिक आर का विन्यास होगा। चित्र में दर्शाए गए यौगिक यौगिक का विन्यास कैसा होगा, आर होगा, जो अभी हमने देखा था, ठीक है।
तो कह रहा अतः अणु की त्रिविमीय संरचना की कल्पना किए बिना ही फिशर प्रक्षेप सूत्रों की सहायता से विन्यास का निर्धारण किया जा सकता है। फिशर प्रक्षेप सूत्रों की सहायता से विन्यास का निर्धारण हम कर सकते हैं। कब? जब किसी अणु की त्रिविमीय त्रिविमीय कल्पना किए बिना उसकी हम कल्पना नहीं कर सकते, मतलब बिना कल्पना किए ही हम क्या कर सकते हैं, फिशर प्रक्षेप सूत्र की सहायता से हम उसका निर्धारण कर सकते हैं, ठीक है, विन्यास का निर्धारण कर सकते हैं, जैसे कि हमने अभी ऊपर देखा था। अग्रता प्रियोरिटी के निर्धारण करने के लिए हम क्या करते हैं, फिशर प्रक्षेप यानी कि प्रोजेक्शन फार्मूला को इस प्रकार लिखा जाता है कि सबसे कम अग्रता यानी कि कम प्रियोरिटी, कम प्रियोरिटी का परमाणु या समूह ऊर्ध्वाधर रेखा में सबसे नीचे रहे, जैसे कि हमने ऊपर देखा था ऊर्ध्वाधर रेखा में सबसे नीचे रहे। हाइड्रोजन को हम कहाँ कहाँ लगा दिए थे, नीचे लगा दिए थे, ठीक है, ऊर्ध्वाधर रेखा में। कह रहा है इसके लिए फिशर सूत्र के रूप में लिखी गई द्वितीय लिखी गई द्विविमीय संरचना में कभी-कभी समूहों की स्थिति में परिवर्तन भी करना आपको पड़ सकता है। क्या करना पड़ सकता है, समूह में परिवर्तनों परिवर्तन भी आपको करना पड़ सकता है, ठीक है, समूहों की स्थिति में। इसके लिए सदैव यह ध्यान में रखा जाता है कि यदि एक बार दो समूहों की स्थिति, दो समूहों की स्थिति कैसी हो जाए, अंतर परिवर्तन हो जाए, क्या करते हैं, तो ऐसा करने के लिए यदि एक बार क्या है, एक बार दो समूहों की स्थिति में अंतर परिवर्तन करते हैं, क्या करते हैं, अंतर परिवर्तन हम कर देते हैं, जैसे कि अभी हमने ऊपर करा था हाइड्रोजन का OH के साथ में, ओ सॉरी हाइड्रोजन का हमने किसके साथ में करा था, CH2OH के साथ में, उधर करा था OH वाले का करा था हमने CH2OH के साथ में, ठीक है, जैसे अभी हमने ऊपर देखा था। तब कह रहा प्रतिबिंब रूप यानी कि एनेंशियोमर प्राप्त हो जाता है, उस समय हमें क्या मिलता है, एनेंशियोमर मिलता है, ठीक है, प्रतिबिंब रूप कह रहा। और यदि दो बार, कितनी बार, दो बार अंतर परिवर्तन किया जाता है तब मूल विन्यास वाला मूल विन्यास वाला समावयवी हमें प्राप्त हो जाता है। जैसे कि निम्न उदाहरण नंबर चार को आप नीचे रखने के लिए इसका दो से अंतर परिवर्तन करते हैं, तब तब प्रतिबिंब रूप आपको क्या हो जाता है, प्राप्त हो जाता है, ठीक है, प्रतिबिंब रूप हमें क्या हो जाता है, प्राप्त हो जाता है। फिर विन्यास वाला यौगिक प्राप्त करने के लिए एक और तीन में अंतर परिवर्तन करते हैं। अब क्या करेंगे, फर्स्ट और थर्ड में हम क्या कर देंगे, अंतर परिवर्तन जो है यहाँ पर कर देंगे, ठीक है। किस तरह से करेंगे ये देखिए, यहाँ पर क्या करते हैं, फर्स्ट और थर्ड में हम क्या कर देते हैं, अंतर परिवर्तन कर देते हैं, ठीक है। अतः मूल विन्यास वाला यौगिक प्राप्त करने के लिए, मूल विन्यास वाला यौगिक प्राप्त करने के लिए हमें कितने बार अंतर कर, परिवर्तन करना पड़ेगा, दो बार हमें अंतर यानी कि इंटरचेंज करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। मान लो हमारा ये क्या है, हमारा ये हाइड्रोजन आइटम है, ये क्या हमारा OH लगा हुआ है, ये हमारा क्या लगा हुआ है CHO, ये क्या लगा हुआ है CH2OH group लगा हुआ है आपका, मान लिया, ठीक है। यानी कि एक नंबर हमने किसको दे दिया, यहाँ पर एक नंबर वाला ग्रुप और आइटम लगा हुआ है, यहाँ दो वाला, यहाँ तीन वाला, यहाँ चार वाला। तो हम इसको इस तरह से अरेंज करते हैं फिशर फिशर प्रक्षेप के अनुसार कि जो चार नंबर वाला हो उसको हम क्या ले आते हैं, ऊर्ध्वाधर नीचे ले आते हैं, ठीक है। तो एक इस तरह से आएगा। फर्स्ट इंटरचेंज अगर हम कर देंगे तो क्या होगा, फर्स्ट इंटरचेंज में क्या होता है, केवल एक इंटरचेंज में ये दो आपस में कन्वर्ट होते हैं, यानी कि जो कम कम प्रियोरिटी वाला है उसको हम नीचे लाते हैं। तो चार वाला कहाँ आ जाएगा, दो की जगह पे, दो वाला कहाँ पहुंच जाएगा आपका, चार की जगह पे पहुंच जाएगा, ठीक है। तो ये फर्स्ट इंटरचेंज कहलाएगा आपका, क्या कहलाएगा, फर्स्ट इंटरचेंज कहलाएगा। अब हमें सेकंड इंटरचेंज यानी कि जो मूल यौगिक प्राप्त करना है, जिसका हमें वो निकालना है, विन्यास निकालना है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें एक सेकंड इंटरचेंज और कर देंगे, यानी कि थर्ड वाला कहाँ पहुंच जाएगा, फर्स्ट की तरफ, और फर्स्ट वाला कहाँ पहुंच जाएगा, थर्ड के स्थान पे पहुंच जाएगा। तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ मिल जाएगा आपको फर्स्ट और थर्ड, और ये हमारा फर्स्ट इंटरचेंज द्वारा प्राप्त हो गया था, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, फिशर प्रक्षेप हो जाएगा, ठीक। इसके बाद कह रहा है फिर चौथी वरीयता की, चौथी वरीयता, ठीक है, अर्थात चार अंक जिसको मिलता है, उपेक्षा करते हुए एक से दो होते हुए तीन पथ का अनुरेखण करते हैं। क्या करते हैं, एक से दो होते हुए हम तीन पथ तक पहुंच जाते हैं, ठीक है, करके विन्यास निर्धारित करते हैं। यदि यह दक्षिणावर्त यानी कि क्लॉकवाइज होता है तब यौगिक का विन्यास कैसा होता है, आर होता है, और यदि यह वामावर्त यानी कि एंटी क्लॉकवाइज होता है तब उसका विन्यास कैसा होगा, एस होगा, ठीक है। मान लो यहाँ पर हमारा क्या है, प्रियोरिटी वन मिली है, इसको हमने कितना दिया दो, और इसको हमने कितना दिया तीन, और ये हमारा कैसा है, सबसे लो प्रियोरिटी वाला एटम या मॉलिक्यूल एटम या ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। तो हम फर्स्ट दो, फर्स्ट से सेकंड होते हुए थर्ड पे पहुंचेंगे, तो एक एक से हम कहाँ पहुंचे, दो, दो से हमें कहाँ पहुंचना है, तीन पे पहुंचना है। तो ये इस डायरेक्शन में चल रहा है, ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो हम कह सकते हैं ये क्या हो जाएगा आपका, आर हो जाएगा। अब मान लो कि इसको एक मिला है, ठीक है, यहाँ पर देख लो ऊपर वाले को हमने एक दे दिया है, ये वो ग्रुप लगा हुआ है जिसको दो नंबर मिला है, ठीक है, ये वो ग्रुप लगा हुआ है जिसको तीन नंबर मिला है। यहाँ पर आपका सबसे लोअर प्रियोरिटी का आइटम लगा हुआ है, तो हम कहाँ जाएंगे, एक से दो होते हुए और हम कहाँ पहुंच जाएंगे, तीन पे पहुंच जाएंगे। तो ये कैसा है, बिल्कुल एंटी क्लॉकवाइज है, तो इसको हम कह सकते हैं ये हमारा कैसा हो जाएगा, एस हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, एस हो जाएगा, ठीक है। तो आर और एस हम इस आधार पर लिखेंगे, ठीक। आगे बहुत सारे एग्जाम्पल दे रखे हैं जिनको हम समझेंगे, बिल्कुल आपके समझ में आ जाएगा, ठीक है। और आप इस तरह का कोई भी जो एग्जाम्पल हो या आपको क्वेश्चन में दे रखा हो, आप छोड़कर नहीं आएंगे, ठीक है। कह रहा आर एस पद्धति से नामकरण करना निम्न उदाहरणों की सहायता से और अधिक स्पष्ट हो जाएगा। निम्न उदाहरण ये दे रखे हैं जिससे आप आर एस को, आर एस नोमेनक्लेचर को बहुत आसानी से समझ सकते हैं। अन्य उदाहरण आपके दे रखे हैं, जैसे कि यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये हमें एक मॉलिक्यूल दे रखा है, ठीक है, जिसमें एक कार्बन है जिससे क्या लगा हुआ है, एक सी एच थ्री लगा हुआ है, दूसरा सी डबल ओ एच लगा हुआ है, एक हाइड्रोजन लगा हुआ है, एक क्या लगा है C H two C two H five लगा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए प्रियोरिटी आप सबसे पहले किस परमाणु को देंगे या किस कार्बन, किस कार्बन को देंगे, तो ये आपको यहाँ पर जो है बताना है, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, सबसे पहले देखो यहाँ पर कार्बन लगा हुआ है, यहाँ पर भी कार्बन लगा हुआ है, यहाँ पर भी कार्बन लगा हुआ है, सबका परमाणु क्रमांक कितना है, छह परमाणु क्रमांक है। नेक्स्ट अगर बढ़ोगे तो यहाँ पर क्या लगा हुआ है, ऑक्सीजन, यहाँ पर क्या लगा हुआ है, हाइड्रोजन, यहाँ पर भी, यहाँ दूसरा कार्बन लगा हुआ है, ठीक है, फिर दूसरा छह आ गया, तो यानी कि पहला नंबर तो हम इसे दे देंगे, ठीक। नेक्स्ट क्या हो, इन दोनों में अगर देखें तो यहाँ एक कार्बन लगा हुआ है, यहाँ दो कार्बन लगे हुए हैं, तो हम दो नंबर इसको दे देंगे, ठीक है। और अगर और आगे बढ़ोगे तो हम क्या करेंगे, इसको कितना नंबर दे देंगे, यहाँ पर हम क्या कर देंगे तीन नंबर, और इसको हम क्या कर देंगे चार नंबर दे देंगे। अब हमें इसको इस तरह से अरेंज करना है कि जो हाइड्रोजन है वो कहाँ आ जाए, नीचे आ जाए, कहाँ आ जाए, ये हमारा नीचे आ जाए। तो नीचे करने के लिए हम इनका इंटरचेंज कर देंगे, क्या कर देंगे, इंटरचेंज, वो भी कितनी बार, दो बार इंटरचेंज कर देंगे, ठीक है। तो हाइड्रोजन कहाँ पर आ जाएगा आपका, यहाँ पर आ जाएगा, और ये कहाँ पहुंच जाएगा, हाइड्रोजन की जगह, और ये वाला आपका क्या आ जाएगा सी एच थ्री की जगह, और सी एच थ्री कहाँ पहुंच जाएगा आपका सी डबल ओ एच की जगह पे। तो आपको कुछ इस तरह से जो है प्राप्त हो जाएगा। नीचे क्या आ जाएगा आपका हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन की जगह पे क्या पहुंच जाएगा आपका सी टू और ये एच फाइव, ठीक है, हाइड्रोजन की जगह। यहाँ सी एच थ्री की जगह पे क्या आ जाएगा आपका सी डबल ओ एच, और यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका सी एच थ्री। तो सी डबल ओ एच को हमें कितना नंबर दिया था, एक नंबर दिया था, ठीक है। सी टू एच फाइव को हमने कितना नंबर दिया था, दो नंबर दिया था, इसको कितना दिया था, तीन नंबर। तो यहाँ से अगर आप होते हुए चलोगे एक दो तीन, तो ये किस डायरेक्शन में जा रहा है, क्लॉक वाइज जा रहा है। तो हम कह सकते हैं कि इसकी प्रणाली क्या हो जाएगी, आर, क्या हो जाएगा इसका आर सिस्टम हमारा ये कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट इसमें कह रहा है कह रहा है नंबर वन, इसमें केंद्रीय असममित परमाणु कार्बन के साथ चार समूह जैसे कौन कौन से लगे हुए hydrogen, C W H, C H three और सी टू एच फाइव जुड़े हुए हैं, जो कि आपको दिखाई दे रहे हैं। कह रहा है निम्नलिखित प्राथमिकता का समूह हाइड्रोजन ऊर्ध्वाधर, हाइड्रोजन क्या करते हैं ऊर्ध्वाधर, यानी कि वर्टिकल रेखा में नीचे प्राप्त करने के लिए दो बार अंतर परिवर्तन करते हैं, जैसा कि हमने दो बार इसमें इंटरचेंज कर दिया है, ठीक है। तो इसमें दो बार क्या कर दिया हमने, इंटरचेंज कर दिया है, और आपको क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, जैसे कि हमने अभी देखा था, ठीक है। तो ये हमने देख ही लिया है, इसको अब ज़्यादा नहीं देखना है, ठीक। इसका हमने इंटरचेंज कर दिया था, हमें क्या मिल गया था, ये मिल गया था, और इसका विन्यास क्या हुआ था, हमें आर प्राप्त हुआ था, ठीक। नेक्स्ट कह रहा है निम्न विभिन्न समूहों की वरीयता का क्रम, वरीयता का क्रम वही होता है जो हम नंबरिंग करते हैं। तो सबसे पहले नंबर हमने वन नंबर हमने किसको दिया था, सबसे पहले एक नंबर हमने दिया था सी डबल ओ एच मॉलिक्यूल को, किसको, सी डबल ओ एच ग्रुप को दिया था। उसके बाद हमने सी टू एच फाइव को दिया था नंबर दो, तीन नंबर किसको दिया था, सी एच थ्री को दिया था, और चार नंबर हमने किसको दिया था, हाइड्रोजन को दिया था। तो वरीयता का क्रम ये हो जाएगा C double O H, C two H five और C H three and then hydrogen.
तो वरीयता उपर्युक्त समूह का घटता हुआ वरीयता का क्रम क्या हो जाएगा, one two three and four, घटती हुई क्रम, घटती हुई, ठीक है। तो ये आपको दिखाई दे रहा है। कह रहा है देखने पर आंख घड़ी की दक्षिणावर्त यानी कि क्लोकवाइज की रेखा में घूमती है। ऐसे अगर हम देखेंगे तो हमें कैसा लगेगा, ऐसा लगेगा कि घड़ी की दक्षिणावर्त दिशा में ये जो है हमारी आंख घूम रही है, ठीक है। इस कार्बन का आर विन्यास होगा, विन्यास कैसा हो जाएगा इसका, आर हो जाएगा। सेकंड कह रहा है यदि यौगिक में दो असममित कार्बन परमाणु हो तो उसका निरपेक्ष विन्यास निम्न प्रकार से हम ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। क्या कर सकते हैं, निम्न प्रकार से। कब, जब कार्बन में आपके दो कार्बन लगे हुए हैं, किसी मॉलिक्यूल में आपके दो कैसे असममित कार्बन लगे हुए हैं, ठीक है। इनसे सभी different different A B C D, A B C sorry A B C, यहाँ पे क्या लगा हो ई एफ जी, इस तरह के ग्रुप लगे हुए हैं, तो इसको कहेंगे यानी कि ये दोनों कार्बन कैसे हो जाएंगे हमारे असममित कार्बन हो जाएंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। तो अस, दो अगर दो असममित कार्बन हो या दो से अधिक कार्बन हो तो हम किस तरह से उसका जो है फार्मूला आर एस लिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल कह रहा है three amino butane two ol, three amino butane two ol में दो असममित कार्बन परमाणु हैं। कह रहा है इसका निरपेक्ष विन्यास निम्न प्रकार हम ज्ञात कर सकते हैं। तो टू अमीनो ब्यूटेन और टू ब्यूटेन ब्यूटेन टू ऑल की अगर हम बात करें तो इसका सूत्र आपको ये कुछ दिखाई दे रहा है, यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें हमें आर और एस निकालना है, किस तरह से निकालेंगे, कार्बन नंबर यहाँ से नंबरिंग कर दो, ठीक है, एक और दो कार्बन और ये कार्बन आपका तीन आ गया। तो सेकंड कार्बन की अगर हम बात करें तो सेकंड कार्बन से क्या लगा हुआ है आपका सी एच थ्री लगा हुआ, एक हाइड्रोजन लगा हुआ, एक क्या लगा हुआ ओ एच लगा हुआ है। ऊपर थर्ड कार्बन, दूसरे तीसरे वाले कार्बन से अगर हम बात करें, सॉरी ये कार्बन नहीं, ये ओ एच लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको मान लेंगे एक कार्बन और इसको हम क्या मान लेंगे दो कार्बन, ठीक। यहाँ पर ये हमारा क्या हो जाएगा कार्बन नंबर टू, ये कार्बन नंबर वन। तो कार्बन नंबर वन से जो लगे हुए ग्रुप और एटम्स हैं उनको देख लो, एक तो OH लगा हुआ है, हाइड्रोजन लगा हुआ है और क्या लगा हुआ है सी एच थ्री। दूसरे कार्बन से क्या लगा हुआ है हाइड्रोजन लगा हुआ है, सी एच थ्री लगा हुआ है, एन एच टू लगा हुआ है और एक ये पूरा ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। ऐसे इस वाले कार्बन से एक बार ये पूरा ग्रुप लगा हुआ है, ठीक। तो इसका अगर हम नामकरण करेंगे तो किस प्रकार से करेंगे, ये देखो ये आ गया आपका। तो कह रहा है श्रृंखला में कार्बन परमाणु का अंकन करने के बाद C2 यानी कि दूसरे कार्बन पर हाइड्रोजन को ऊर्ध्वाधर रूप में रखने के लिए C2 से संलग्न तीन समूह जैसे हाइड्रोजन, OH और CH3 को एंटी क्लॉकवाइज रूप में घुमाते हैं। क्या करते हैं, एंटी क्लॉकवाइज रूप में यानी कि उल्टा घुमा देते हैं, ठीक है, जिससे मूल विन्यास वाला यौगिक आपको मिल जाएगा। अणु को फिर निम्न प्रकार से सेकंड अणु को हम क्या करते हैं फिर निम्न प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है, सेकंड सेकंड स्ट्रक्चर में, ठीक है, सेकंड स्ट्रक्चर में हम निम्न प्रकार से क्या कर देंगे उसको लिख देंगे। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, सबसे पहले कर कह क्या रहा है कि जो हमारा लो प्रायोरिटी वाला आइटम लगा हुआ है उसको हम क्या करेंगे, नीचे लाएंगे। तो नीचे लाने के लिए दूसरे कार्बन को हम घुमाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर एक्सचेंज नहीं करेंगे, इंटरचेंज नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारे दो अलग अलग कार्बन लगे हुए हैं, असममित कार्बन लगे हुए, तो पूरा कार्बन हमें एक्सचेंज नहीं करना है। अब केवल अलग अलग कार्बन पे जो लगे हुए एटम्स और ग्रुप है, केवल उसको हमको पूरे कार्बन को रोटेट कर देना है। किधर रोटेट करना है कि हाइड्रोजन नीचे आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पर लगा हुआ हाइड्रोजन है तो इसको हम इधर लाएंगे, ठीक है, और OH को हम यहाँ ले जाएंगे और ये CH3 हम क्या करेंगे, यहाँ पर ले आएंगे। तो ये तीनों क्या हो जाएंगे, रोटेट हो जाएंगे, ठीक है, और एक दूसरे की पोजीशन फिक्स हो जाएगी। हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाएगा, OH यहाँ और CH3 यहाँ पर आ जाएगा, जो कि हमें क्या मिल रहा है, ये मिल जाएगा, ठीक है। हाइड्रोजन नीचे आ गया आपका, CH3 इधर आ गया, OH3 यहाँ आ गया, और ये जो पूरा ग्रुप लगा हुआ है इतना वाला, वो ज्यों का त्यों आपका जो है लगा रहेगा। इसको भी हमें क्या करना है, नंबरिंग करनी है, ठीक है। अभी हम देखते हैं किस तरह से नंबरिंग करना है। कह रहे हैं आप C2 का विन्यास निर्धारित करते हैं, जो C2 है इसका हमें क्या करना है, विन्यास निर्धारित करना है, S होगा या R होगा। C2 से संलग्न OH, CH, CH, NH2 और CH3 ये वाला पूरा ग्रुप ये भी लगा हो CH। कह रहा है CH3 का अग्रता क्रम घड़ी की सुइयों की दिशा में क्लॉकवाइज है, इसलिए C2 पर क्या होगा, आर विन्यास होगा। क्यों होगा, अब देखो नंबर एक यहाँ पर हमें देना है, किस वाले कार्बन को हम नंबर, किस वाले ग्रुप को हम नंबर एक देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो आप, ये पूरा ग्रुप जो है आपका लगा हुआ है। तो यहाँ पर नंबर एक की अगर हम बात करें तो ये वाला कार्बन इस वाले कार्बन से लगा हुआ है, ठीक है, और ये वाला ऑक्सीजन से लगा हुआ है, तो ऑक्सीजन वाले को हम नंबर एक देंगे। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी कार्बन है आपका, ये भी कार्बन है, यहाँ कार्बन से केवल हाइड्रोजन लगे हुए तीन, और यहाँ का लगा हुआ एक नाइट्रोजन लगा हुआ है और एक कार्बन लगा हुआ है। तो नंबर दो हम किसको देंगे, इस वाले, इस पूरे मॉलिक्यूल को, ठीक है। इस पूरे मॉलिक्यूल को हमने क्या कर दिया, नंबर दो दे दिया, और नंबर तीन हमने किसको दे दिया, इसको, नंबर चार किसको दे दिया, इसको। अब आप एक से दो होते हुए तीन पे पहुंच जाओ, किधर से जाओगे, हम एक से होते हुए तीन पे यहाँ पहुंचेंगे, ठीक है। तो ये हम किस दूसरे इस वाले कार्बन की बात कर रहे हैं, तो इस वाले कार्बन के लिए क्या हो जाएगा आपका आर, सेकंड कार्बन के लिए क्या हो जाएगा आपका आर, यानी कि क्लॉकवाइज दिशा में पहुंच जाएगा। कहाँ पहुंच जाएगा, क्लॉकवाइज दिशा में पहुंच जाएगा, इसलिए C2 कैसा होगा, आर विन्यास का होगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम इसके बाद बात करें थर्ड वाले कार्बन के, किसकी, थर्ड वाले कार्बन की अगर हम बात करें, जो ऊपर हमारा कार्बन बचा हुआ था कुछ इस तरह से था, ठीक है। तो हमने इसका तो विन्यास निकाल लिया था, ऊपर क्या आया था आर। अब हम देखते हैं इस वाले का विन्यास, ऊपर वाले का विन्यास, ठीक है, दूसरे कार्बन का, कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर टू। तो इसका विन्यास आप यहाँ देख लो ये, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, इसका विन्यास निकालना है, ठीक है, किसका, इस वाले कार्बन का विन्यास हमें निकालना है। तो इस वाले कार्बन का विन्यास निकालते समय हमें वरीयता किसमें देनी होगी, तो देखो यहाँ हम इसको लिख लें, हम इसको यहाँ कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पर ये नोट कर लिया। यहाँ पर क्या लिखा है आपका, दूसरा कार्बन जिससे क्या लगा हुआ है, एक NH2 लगा हुआ है आपका NH2, और दूसरा क्या लगा हुआ है आपका CH3, क्या लगा हुआ है CH3, ठीक। और क्या लगा हुआ है, एक हाइड्रोजन लगा हुआ है, जो हम कहाँ लगा देंगे, ऊपर लगा देंगे। नीचे क्या लगा हुआ है आपका, यहाँ पर CH3 हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा हाइड्रोजन, यहाँ पे क्या हो जाएगा OH। अब हमें इसका, इस वाले कार्बन का विन्यास निकालना है ऊपर वाले का, इसका तो हमने निकाल लिया, क्या आ गया आर आ गया। यहाँ पर नंबरिंग किस तरह से करोगे, इस वाले कार्बन से देखो ये भी कार्बन लगा हुआ, ये क्या लगा हुआ है नाइट्रोजन, तो इसको हमने क्या दे दिया, नंबर एक दे दिया, ठीक है। अब देखो नंबर एक उसको दे दिया। अब यहाँ देखो ये भी कार्बन लगा हुआ है, यहाँ भी कार्बन, लेकिन इस कार्बन से क्या लगा हुआ है OH और दो कार दो और अन्य कार्बन लगे हुए हैं, तो इस वाले पूरे मॉलिक्यूल को हम क्या कर देंगे, नंबर दो दे देंगे, ठीक है। और थर्ड नंबर हम इसको दे देंगे और फोर्थ नंबर हम क्या करेंगे, हाइड्रोजन को दे देंगे। तो पहले से दूसरे होते हुए हमें तीन तक जाना है, तो पहले NH3 से हम क्या जाएंगे इस वाले मॉलिक्यूल पे, फिर हम कहाँ जाएंगे CH3 पे। तो ये कैसा होगा, ये भी हमारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है, ठीक है। किधर घूम रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो हम कह सकते हैं कि ये भी हमारा क्या होगा, आर होगा। कैसा होगा, आर कॉन्फ़िगरेशन होगा। तो हम कह सकते हैं कि हमारा सेकंड कार्बन भी आर होगा और हमारा फर्स्ट कार्बन भी कैसा होगा, आर कॉन्फ़िगरेशन का होगा, ठीक है। तो दोनों कार्बन में इसमें इसका जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वो कैसा होगा, आर कॉन्फ़िगरेशन होगा, ठीक है। यहाँ पर इनका इनने इसमें दूसरे वाले दूसरे वाले कार्बन में दिखा दिया, ऊपर पहले कार्बन में दिखाया था, ठीक है, सेम, ठीक। तो ये बना हुआ है आपका, इससे पहले ऊपर में हमने देखा था। तो दोनों कार्बन हमारे कैसे हो जाएंगे, यहाँ पर आर कॉन्फ़िगरेशन को हो जाएंगे, ओके। नेक्स्ट वरीयता का क्रम देखो किस तरह से दें, कह रहा है इसी प्रकार C3 से NH2, यहाँ पर तीन कार्बन नहीं है, ठीक है, दो ही कार्बन है, यहाँ पर C2 होगा, ठीक है। उनने OH ग्रुप को भी एक लिख रखा है, ठीक है, वो गलत है। तो यहाँ पर C2 कार्बन से क्या क्या लगा हुआ है, NH2 लगा हुआ है आपका, CHOH और CH3, CH3 समूह का जो है अग्रता क्रम किस तरह से हो जाएगा, क्लॉकवाइज, इसलिए इसका विन्यास कैसा होगा, आर होगा, ठीक है। ये आपका यहाँ पर दे रखा है, ठीक, सेकंड कार्बन वाले का। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, जो हमने अभी ऊपर निकाला था, ठीक, तो इसका भी क्या हो जाएगा आर, यानी कि दोनों का कैसा आया था, आर आया था, ठीक। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर हम NH2 वाले को दे रहे थे, दूसरा नंबर हमने किसको दिया था, ये पूरे मॉलिक्यूल को दिया था नंबर दो, और तीसरा हमने CH3 को दिया था, फोर्थ हमने किसको दिया था, हाइड्रोजन को। अब हमें क्या करना है, वन से दो होते हुए थर्ड पे जाकर रुक जाना है। तो वन कहाँ है NH3, दूसरा का ये पूरा मॉलिक्यूल, और थर्ड हम कहाँ पहुंच गए CH3 की ओर। तो ये क्या है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ठीक है। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन बराबर आर, यानी कि क्या हो जाता है आपका रेक्टस हो जाता है, जिसका मतलब क्या होता है क्लॉकवाइज, ठीक है। तो यहाँ पर ये कैसा हो जाएगा, आर कॉन्फ़िगरेशन का मॉलिक्यूल हो जाएगा हमारा, ठीक है। अगर हम बात करें नेक्स्ट कह रहा है अतः यौगिक का नाम two R three R, two R three R नहीं, केवल दो कार्बन है, तो टू आर और आपका फर्स्ट आर, ठीक है, क्या हो जाएगा टू आर और फर्स्ट आर हो जाएगा, ठीक है, तीन कार्बन नहीं है।
Three amino butane two ol हो जाएगा। नहीं, इसमें तीन कार्बन दे रखे थे, ठीक है, तो टू और थ्री आर हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो यो कहाँ पहुंच गया, इसमें तो दो ही कार्बन दे रखे हैं, एक कार्बन जिससे ये लगा हुआ है आपका, ठीक है, ये कार्बन, दूसरा कार्बन, एक दो तीन चार, कार्बन चार लगे हैं, ठीक है। लेकिन हमें क्या करना है, ये दो और तीन, इन दो वाले कार्बन पे निकालना है। ये तो केवल नामिंग की है, ठीक है, इनका नहीं निकालना है। ये क्या किया है, नेमिंग, यानी कि पूरे मॉलिक्यूल को इन्हें नाम दिया। तो फर्स्ट कार्बन ये हो जाएगा, सेकंड और थर्ड, सेकंड और थर्ड हमारे कैसे कायरल कार्बन है, कैसे कायरल कार्बन है, केवल हमें इन्हीं पे निकालना है आर और एस, ठीक है, आर और एस, ये सेकंड और थर्ड वाले पे, ठीक है। तो हमने निकाल लिया है। अब हम आगे बढ़ते हैं कुछ इस तरह, ये आ गया आपका दो और तीन R, three amino butane two ol हो जाएगा। ये लो, यहाँ पर देखो अब आपको दिखाई दे रहा है कार्बन से क्या लगा हुआ ऊपर सी डबल एच ग्रुप लगा हुआ है, यहाँ पर क्या लगा हुआ है सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है, और ये क्या आपका हाइड्रोजन और ये क्या आपका सी टू एच पर। तो हम इसको इस तरह से अरेंज करेंगे, जो लोअर प्रायोरिटी वाला हमारा एटम और ग्रुप लगा हुआ है उसको हम कहाँ ले आए, मतलब ऊर्ध्वाधर के बिल्कुल नीचे ले आए। तो हाइड्रोजन को हमें कहाँ पहुंचाना है, यहाँ पहुंचाना है, तो ये कहाँ पहुंच जाएगा, हाइड्रोजन की जगह पहुंच जाएगा। कब, जब इसका फर्स्ट इंटरचेंज करेंगे और सेकंड इंटरचेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये वाला आपका यहाँ आ जाएगा और ये वाला आपका कहाँ पहुंच जाएगा, इसकी जगह पहुंच जाएगा। तो हमने क्या करा, इसमें दो बार इंटरचेंज करा, अंतर परिवर्तन करा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका हाइड्रोजन, हाइड्रोजन की जगह पे ये पहुंच जाएगा, ठीक है, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन की जगह पे सी टू एच फाइव और सी एच थ्री कहाँ पहुंच जाएगा ऊपर, और ये आपका यहाँ पर क्या आ जाएगा सी डबल एच। तो इसमें अगर हम नंबरिंग की बात करें तो नंबरिंग देखो इस वाले कार्बन से, इस वाले कार्बन से हम गिनते हैं कि ये कितने परमाणु या समूह से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ देखो ये हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है, परमाणु क्रमांक एक होता है, यानी कि सबसे कम नंबर इसको मिलना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो सीधे क्या लगे, यहाँ पर दो कार्बन लगे हुए हैं, यहाँ कार्बन के बाद दो ऑक्सीजन लगे हुए हैं, तो सबसे ज्यादा परमाणु क्रमांक इसी का हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम नंबर एक दे देंगे। उसके बाद देखो यहाँ एक कार्बन लगा हुआ है, दो कार्बन लगे हुए हैं, इस, इसलिए हम इसको नंबर दो दे देंगे और थर्ड नंबर हम इसको दे देंगे, फोर्थ हमारा हाइड्रोजन हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, एक से दो होते हुए तीन पे पहुंचना है। तो एक हमारा कहाँ है, ये सी डबल ओ एच, ठीक है, और दो कहाँ है सी एच टू, और ये क्या आ गया आपका थ्री। तो हम कह सकते हैं इसका विन्यास कैसा हो जाएगा, आर विन्यास हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आर विन्यास हो जाएगा, ठीक है, रेक्टस हो जाएगा। थर्ड कह रहा है निम्न यौगिक का एस आर विन्यास निर्धारित कीजिए। अब हमें कुछ यौगिक दे रखे हैं जिनका हमें एस होगा या आर होगा, ये आपको जो है बताना है, ठीक।
चलिए कोशिश करिए आप, क्या हो जाएगा, कौन सा आर होगा कौन सा एस होगा, आप बनाने की कोशिश कीजिए, ठीक है। अब देखो ये आपके पास एक मॉलिक्यूल दे रखा है, ठीक है, जिसमें कार्बन से क्या लगा हुआ है, एक C double O H, C H O और एच और एन एच टू। ये आपको चार मॉलिक्यूल डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ग्रुप और आइटम्स दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर। तो हमें करना क्या है, ये इसको सबसे पहले आप नंबरिंग दे दो, ठीक है। तो नंबरिंग देखो, सबसे पहले इस वाले कार्बन से ये कार्बन लगा हुआ है, ये भी कार्बन, ये क्या लगा हुआ है, नाइट्रोजन। तो सबसे पहले नंबर हम किसको दे देंगे, नाइट्रोजन को दे देंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इसको छोड़ दो, अब हमारे पास ये तीन दिखाई दे रहे हैं, तो इसमें देखो एक कार्बन लगा हुआ है, यहाँ पर भी एक कार्बन लगा हुआ है, यहाँ पर एक सी डबल ओ एच लगा हुआ है, यहाँ पर क्या लगा हुआ है, सी एच ओ लगा हुआ है। तो दो नंबर हम किसको दे देंगे, इसको दे देंगे सी डबल ओ एच को। इनमें दो, इन दोनों में हमें तीन और चार देना है, तो तीन हम इसको दे देंगे और चार हम क्या करेंगे, इसको दे देंगे। अब हमें इसको इस प्रकार से अरेंज करना है कि जिसको लो प्रियोरिटी मिली है, यानी कि जिसको सबसे कम नंबर मिला हुआ है, तो उसको हम कहाँ पहुंचा देंगे, नीचे पहुंचा देंगे। नंबर ज्यादा है लेकिन इसकी प्रियोरिटी सबसे कम है, यह ध्यान रखना, सबसे ज्यादा नंबर मिला है, प्रियोरिटी उसकी कम है, तो इसको हमें कहाँ पहुंचाना है, यहाँ पहुंचाना है, ठीक है। जब हम इसको यहाँ पहुंचाएंगे तो क्या होगा, इसमें दो बार इंटरचेंज होगा, क्या होगा, दो बार अंतर अंतर परिवर्तन होगा। तो ये हाइड्रोजन इसकी जगह और ये वाला इसकी जगह, ये इसकी जगह आ जाएगा। तो किस तरह से आ जाएगा, देखो यहाँ से हाइड्रोजन सी एच ओ पे आ जाएगा, हाइड्रोजन कहाँ आ जाएगा, सी एच ओ की जगह, सी एच ओ कहाँ चला जाएगा, हाइड्रोजन की ओर। ऊपर क्या एन एच थ्री कहाँ आ जाएगा, सी डबल ओ एच की जगह, C H C double O H कहाँ पहुंच जाएगा, एन एच थ्री की जगह। तो C double O H N H three की आ गया, एन एच थ्री से कहाँ पे आ गया, सी डबल ओ एच की जगह पे आ गया। और नंबरिंग हमने पहले कर रखी है, एन एच, एन एच टू को क्या दिया एक, सी डबल ओ एच को क्या दिया दो, सी एच ओ को हमने क्या दिया तीन। तो आप एक से दो होते हुए तीन पे पहुंच जाओ, कहाँ पहुंच गए इस तरह से। ये कैसा चल रहा है आपका, एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी के विपरीत दिशा में चल रहा है। तो हम कह सकते हैं ये हमारा कैसा हो जाएगा, एस विन्यास का हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, इसका विन्यास आपका एस हो जाएगा। वरीयता की अगर हम बात करें तो वरीयता कुछ नहीं होते, जैसा कि ऊपर हम नाम देते हैं यानी कि नंबरिंग करते हैं, वही क्या हो जाती है वरीयता। तो वरीयता वन किसकी हो जाएगी, एन एच थ्री की, उसके बाद आपका C double H and then C H O. तो ये वरीयता का क्रम आपको दिखाई दे रहा है, एन एच टू, उसके बाद C double H and then C H, C H O and hydrogen. तो ये आपका क्या हो जाएगा वरीयता का क्रम, जो आप नीचे लिख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। तो इसमें सबसे ज्यादा ध्यान रखने वाली यही बात है कि हमको नंबरिंग किस तरह से करनी है, कौन से एटम्स और ग्रुप को सबसे कम प्रियोरिटी देनी है और किसको सबसे हाई प्रियोरिटी देनी है, केवल ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आप उसमें घुमा सकते हैं, ठीक है। क्लॉकवाइज होगा या एंटी क्लॉकवाइज होगा, आर होगा या एस होगा, ठीक है। इजीली आप इसको कर पाएंगे, लेकिन आपको यही ध्यान रखना है कि हम किसको कितना नंबर देंगे। नेक्स्ट आपको एक यौगिक और दे रखा है, ठीक है, इसका नाम आप लिखने की कोशिश कीजिए। कह रहा है निम्न यौगिक का आर एस विन्यास दीजिए। आर एस विन्यास आपको इसका बनाना है तो किस तरह से बनाओगे, जैसा हमने अभी देखा था, ये हमारा कार्बन है, कार्बन से डायरेक्ट लगे हुए एटम्स और परमाणु हम देख लेते हैं कौन कौन से लगे हुए हैं एटम्स और ग्रुप। तो कार्बन से सीधे ये भी कार्बन लगा हुआ है, ये भी कार्बन लगा हुआ है, ये भी कार्बन लगा हुआ है, एक लगा हुआ है हाइड्रोजन, जिसका परमाणु क्रमांक सबसे कम होता है, इसको हम चार नंबर दे देते हैं, ठीक है। और सभी क्या लगे हुए हैं कार्बन, सबका क्या परमाणु क्रमांक कितना है, लगभग बराबर है, ठीक है, लगभग क्या बराबर ही है। नेक्स्ट अगर हम इसके बाद बात करें तो इस पे कितने कार्बन लगे हुए दिखाई दे रहे हैं आपको, दो कार्बन इस पे लगे हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन इस वाले कार्बन से आगे क्या लगा हुआ है आपका ऑक्सीजन, जिसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, आठ होता है। तो इस कार्बन की तुलना में इसका एटॉमिक नंबर ज्यादा होगा ऑक्सीजन का। तो इसके इसके बाद यानी कि पहली प्रायोरिटी हम किसको देंगे, सबसे हाई प्रायोरिटी हम देंगे सी डब्ल्यू एच यानी कि एसिडिक समूह को, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं इसको छोड़ दो, क्या बचा हमारे पास सी टू एच फाइव और सी एच टू, और हाइड्रोजन को हम सबसे कम प्रायोरिटी दे चुके हैं, ठीक है। तो इन दोनों में हमें कंपेयर करना है कि इसमें हम किसको प्रायोरिटी इसके बाद देंगे। तो यहाँ पर केवल एक ही कार्बन लगा हुआ है जिसका परमाणु क्रमांक कितना होता है छह, और तीन हाइड्रोजन लगा दो तो कितना होगा कुल मिला के नौ। ऊपर अगर हम बात करें तो दो कार्बन लगे हुए हैं आपके और पांच हाइड्रोजन लगे हुए हैं, तो दो कार्बन का ही बारह हो जाएगा प्लस पांच हाइड्रोजन का बराबर कितना हो जाएगा सत्रह। तो सबसे ज्यादा किसका नंबर है, ऊपर वाले का, तो हम इसको क्या करेंगे दो नंबर देंगे और इसको कितना दे देंगे तीन दे देंगे, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया आपका, ठीक है। तो इसको हम किस तरह से अरेंज करेंगे, अब हमें इसको इस तरह से अरेंज करना है कि इसमें जो भी कार्बन से हमारे एटम्स और मॉलिक्यूल सॉरी परमाणु लगे हुए हैं, ग्रुप लगे हुए हैं, उनमें जिसको सबसे कम प्रायोरिटी मिली है उसको हम कहाँ ले आएंगे, ऊर्ध्वाधर लाइन के बिल्कुल नीचे ले आएंगे। तो इसको नीचे लाने की हमें लाने के लिए हमें क्या करना होगा, इनमें दोनों में आपस में इंटरचेंज करना होगा। क्या करना होगा, इंटरचेंज करना होगा। जब इसका इंटरचेंज करेंगे तो मजबूरन हमें ऊपर वाले का भी इंटरचेंज करना होगा, ठीक है। तो इसमें हम कितनी बार इंटरचेंज कर देते हैं, दो बार इंटरचेंज कर देते हैं, और इन चारों की पोजीशंस आपस में एक दूसरे के पास पहुंच जाती है, यानी कि पहले वाला पहले वाला कहाँ पहुंच जाएगा दूसरे के पास, और तीसरा वाला कहाँ पहुंच जाएगा चौथे के पास, ठीक है। ये अपना स्थान एक दूसरे के साथ बदल लेते हैं। तो हाइड्रोजन कहाँ आ जाएगा सी एच थ्री के पास में, तो यहाँ पर आ गया हाइड्रोजन, जहां पहले हमारा क्या था C H three group C H three लगा हुआ था, ठीक है। सॉरी क्या हो गया, सी एच थ्री हो गया, ओ नो कहाँ हो गया, क्वेश्चन नंबर फोर अभी और ऊपर है सिक्स फोर ये है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा था, जैसा कि हम देख रहे थे कि वो आपस में क्या हो गए, इंटरचेंज हो गए, ठीक है। तो इंटरचेंज करने के बाद हमें ये वाली पोजीशन मिल रही है, ठीक है। सी एच थ्री की जगह पे क्या आ जाएगा आपका हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन की जगह क्या आ जाएगा C H three, C two H five की जगह क्या आ जाएगा सी डबल ओ एच, और सी डबल एच कहाँ पर जाएगा सी टू एच फाइव की ओर। अब देखो नंबरिंग हमने पहले दे दी थी, नंबरिंग हमने पहले ही सबको दे रखी थी, ठीक है। फर्स्ट नंबर, उसके बाद हमने second number and then third number. तो हमें क्या जाना है, फर्स्ट से सेकंड होते हुए थर्ड पे पहुंचना है। तो पहला ये है, सेकंड क्या है ये, और थर्ड क्या है आपका ये, यहाँ पर हम आ गए, ठीक है। तो ये कौन सी डायरेक्शन को शो कर रहा है, ये शो कर रहा है आपका एंटी क्लॉकवाइज, किधर anti clockwise, sorry clockwise. ये इधर ऐसे घूमोगे तो क्या हो जाएगा क्लॉकवाइज, और क्लॉकवाइज का विन्यास कैसा हो जाता है आपका आर, ठीक है। आर का मतलब क्या होता है रेक्टस, ठीक है, जो क्या बताता है दक्षिणावर्त दिशा का घूर्णन को शो करता है। नेक्स्ट आपके पास एक और दे रखा है, अगर इसकी हम बात करें वरीयता के क्रम की, तो वरीयता का क्रम जो हम नंबरिंग करते हैं बस वही आपको जो है सीक्वेंस से लिख देना। सी डबल एच को फर्स्ट प्रायोरिटी दी थी, सी टू एच फाइव को सेकंड एंड सी एच थ्री को थर्ड एंड then hydrogen. तो हाइड्रोजन क्या हो जाएगा सबसे कम हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका एक और मॉलिक्यूल दे रखा है, कह रहा है इसमें भी आर एस विन्यास निर्धारित कीजिए, तो इसको करने की कोशिश कीजिए। इसमें क्या करना है आपको, देखो सबसे पहले हमें क्या करना होता है, सबसे पहले कार्बन से डायरेक्ट लगे हुए एटम्स और ग्रुप आपको देखने होते हैं कि लगा हुआ एटम्स और ग्रुप हमारा कौन सा है सामने वाला, उसको हमें कौन सा नंबर देना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें सीधे कार्बन, इस कार्बन से क्या लगा हुआ है हाइड्रोजन, परमाणु क्रमांक इसका नौ सॉरी आठ होता है, कार्बन का कितना होगा छह, यहाँ पर क्या लगा हुआ है हाइड्रोजन जिसका परमाणु क्रमांक एक होता है, तो इसको हम सबसे कम प्रायोरिटी, लो प्रायोरिटी इसको हम दे देते हैं, ठीक है। तो इसको हम कौन सा देंगे, जो OH लगा हुआ है इसको हम क्या कर देते हैं नंबर एक दे देते हैं, ठीक है। क्या नंबर एक इसको हम दे देंगे। नेक्स्ट इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या लगा हुआ है कार्बन, और उससे लगे हुए तीन हाइड्रोजन है, तो दो नंबर इसको हम दे देंगे। और ये क्या है आपका डी, तो इसको हम कितना नंबर दे देंगे तीन, चार हम हाइड्रोजन को दे चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ इसको हम किस तरह से अरेंज करेंगे कि जो ऊपर लगा हुआ वो कहाँ जाए नीचे, और नीचे वाला वो ऊपर पहुंच जाए, ठीक है। तो इसको अगर हम 180 डिग्री पे एक दूसरे के साथ में एक्सचेंज कर दें, ठीक है, 180 डिग्री, हाइड्रोजन को कहाँ पहुंचा दें OH के, OH की जगह, और OH को कहाँ पहुंचा दें हाइड्रोजन की जगह, और इधर भी D कहाँ पहुंच जाएगा CH3 की जगह, और CH3 कहाँ पहुंच जाएगा आपका D की जगह। तो इसमें क्या हो जाएगा 180 डिग्री पे हम तीनों को क्या कर देंगे एक्सचेंज कर देंगे। तो इसमें भी कितनी बार हम एक्सचेंज करेंगे दो बार, ठीक है, टू टाइम एक्सचेंज करेंगे। तो यहाँ पर OH कहाँ पहुंच जाएगा आपका हाइड्रोजन की जगह, जिसको हमने नंबर वन दिया था, और हाइड्रोजन OH की जगह क्या आ जाएगा आपका हाइड्रोजन, जिसको हमने नंबर चार दिया था। CH3 की जगह पे आपका क्या आ जाएगा D, जिसको हमने नंबर तीन दिया था, और D को जिस नंबर तीन दिया था उसकी जगह क्या आ जाएगा आपका CH3 आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमें एक्सचेंज करने के बाद प्राप्त हुआ। अब आपको करना क्या है, एक से दो होती हुई और कहाँ पहुंचना है तीन पे। तो एक नंबर ये है, दूसरा ये और तीसरा आपका ये है। तो ये कैसा जा रहा है, ये भी हमारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है। तो हम कह सकते हैं कि इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसा होगा, इसका भी आर कॉन्फ़िगरेशन होगा, ठीक है। समूह की वरीयता का अगर क्रम की बात करें तो सबसे पहले हमने किसको नंबर एक दिया था OH को, उसके बाद C H three and then डी और हाइड्रोजन, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका घटते हुए वरीयता का क्रम, ठीक है। तो इतने ही बहुत है आपके लिए, और अगर आप और भी करना चाहें तो ये आपको दे रखे हैं क्वेश्चन, अरे खो गया सिक्स, ठीक, ये इनको आप कर सकते हो, ठीक है। अभी ये था ऊपर वाला, इनको अगर आप करना चाहें तो इनको कर सकते हो, ठीक है। ये चाहो तो नोट कर लो, का आर एस बताइए तो बस वही करना है। इसमें देखो थोड़ा कार्बन कार्बन ज़्यादा लगे तो डरने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। ये हमारा क्या है कार्बन, ये क्या लगा हुआ है हाइड्रोजन, ये क्या लगा हुआ ओ एच, ये क्या लगा हुआ है C H two O H, ये क्या लगा हुआ है C H two, C H two और सी एच थ्री। तो इसमें देख लो डायरेक्ट कौन सा लगा हुआ है, ये ओ एच डायरेक्ट लगा हुआ है, इसको आप नंबर एक दे देना, ठीक है। उसके बाद जाओगे आगे तो इन, इनको दो को देखना, हाइड्रोजन को तो हमें चार नंबर दे ही देना। अब ये दो बचे, अब यहाँ पर देख लो एक बार सी एच टू लगा, यहाँ पर एक बार सी एच टू लगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, इतना कैंसिल हो गया। आगे बढ़ोगे तो यहाँ ओ एच लग, ओ लगा हुआ है, यहाँ क्या लगा हुआ है कार्बन, तो कार्बन और ओ में आप किसको प्रेफरेंस देना पसंद करोगे, ऑक्सीजन को, तो इसको हम नंबर दो दे देंगे और इसको हम नंबर क्या करेंगे तीन दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप लिख सकते हो एक से हमें कहाँ जाना कुछ इस तरह से, इससे पहले हमें हाइड्रोजन कहाँ पहुंचाना नीचे, तो इसमें हम क्या करेंगे दो बार अंतर चेंज कर देंगे, ठीक है, अंतर परिवर्तन कर देंगे। हाइड्रोजन कहाँ जाएगा आपका यहाँ, और ये कहाँ पहुंच जाएगा यहाँ, और ये वाला आपका OH की जगह OH कहाँ पहुंच जाएगा आपका ऊपर पहुंच जाएगा, जो कि आपको इस तरह से प्राप्त होगा, ठीक है। OH ऊपर पहुंच गया, हाइड्रोजन नीचे आ गया, सी एच टू ओ एच आपका यहाँ पर था नीचे, ये कहाँ पहुंच जाएगा OH हाइड्रोजन की जगह पे, ठीक है। और ये OH कहाँ पहुंच जाएगा इसकी जगह पे, ये कहाँ आ जाएगा आपका इसकी जगह पे, ठीक है। इसका अगर हम नंबरिंग देने की बात करें तो कहाँ से इस तरह से चलेंगे, एक दो तीन, तो ये कैसा आपका चल रहा है क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, ठीक है। तो हम उसको कह सकते हैं ये कैसा होगा आर कॉन्फ़िगरेशन का होगा, ठीक है। अगर हम इसके वरीयता की बात करें, समूह की वरीयता का क्रम, तो OH को हमने वन दिया था, सी एच टू ओ एच को हमने दो दिया था ऑक्सीजन के आधार पे, ठीक है। नेक्स्ट क्या हो जाएगा C H two, C H two O, C H three and then hydrogen. तो यहाँ पर ये इसका क्या हो जाएगा समूह की वरीयता का क्रम हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो था हमारा आर एस विन्यास, ठीक है, क्या था आर एस विन्यास। I hope कि आपको समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूँ। और बने रहिए हमारे साथ इससे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए। अगर आप चाहते हैं कि कोई अन्य विषय भी हम आपके सामने लेकर आए तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही इस सीजन को लाइक कर दीजिए, ठीक है, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए कुछ नई एनर्जी के साथ में आपके सामने नई वीडियो लेकर आते रहें, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ। Thank.